गुरूर ब्रह्मा, गुरूर विश्नु, गुरूर देवु महेश्वरा, गुरू साच्छात्परा ब्रह्मा, तस्मै श्री गुर्वे नमगा। जे जे स्रीराधा, जे जे नबन की सोर, जे इचित चोर, जे जे माघन चोर। आईए सभी भक्तों से मेरा निवेदन है, जहां तर दियावाज जारिये सभी भक्त वैश्नव, सभी एक आरोसन निव्रत होकर यहां भागवत इस्थान पर आकर अपर बड़ी प्रेम से, बड़ी भाव से, आको जी के सुन्दर सुन्दर और भजन के इतनका गुर्गान करेंगे। प्याज जी महराज पधार चुके हैं, बोलिए प्याज जी महराज कीजे, बोलिए भागवत भगवान कीजे, ये स्रीराध है। अरे हर सांस में हो, सुमरन तेरा, यू बीत जाए जीवन मेरा हर सांस में हो, सुमरन तेरा, यू बीत जाए जीवन मेरा हर सांस में हो, सुमरन तेरा, यू बीत जाए जीवन तेरा तेरी सेवा करते बीत जीवन मेरा अरि सास में हो सुमेरन तेरा यू आज पूजा में वैठे हो उनको बलाओ रमा संकरजी उपर बलाओ पूजा कराओ अरि सास में हो सुमेरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा जो भी तेरा प्यारा हो मेरे मन का प्यारा हो जो भी तेरा प्यारा हो श्रीवन दावन धाम आपारे रटे जा राधे राधे रटे जा राधे राधे श्रीवन दावन धाम आपारे रटे जा राधे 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 रटे जा राधे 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 अल्वेली सरकारे रटे जा राधे राधे जे राधे अल्वेली सरकारे रटे जा राधे राधे काररे दे जावाब मैं आप। करने करने कारत राधे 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 वो ये व्रंदावन की लीला मत जानो गुण को चीला अरे या तेरी सी मुनी गए हारे रटे या राधे राधे लटे या राधे राधे जो राधा नामे नहो तो रस राज विचारो रोतो जो राधा जन्म नहो तो रस राज विचारो रोतो अरे नहीं हो तो प्रिष्टे अबतार रटे या राधे राधे रटे या राधे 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 रटे या राधे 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 श्रीरी मिल्नाव निधा में अपारे रटे या राधे राधे या राधे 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 र वो ये प्रेम की अकत कहानी वो न आए जाने जानी ध्यानी पर्जिबेना लटे जाने वे जाने ज्यानी ध्यानी ध्यानी मरे जाने खिड़े किária ह dai ते वो इस सबही लोग आर्ति करने के लिए खड़े हो जाएं विश्णा अपति इस्तान से खड़े हो जाएं बोल ये भागवत भगवान की जये आरती के लिए सब लोग आंगे आजाएं नीचे आओ नीचे खड़े हो जाएं सब लोग नीचे आजाएं आरती के लिए चंद्रमामन शोजा तक्जचो हो सुर्यो वजायत हो स्रोत्रा द्वायुष्र प्राणश्य मुखा दगनेरा जायत हो आप लोग पिछे क्यों खड़े आंगे आजाओ आरती के लिए बोलें वाईसा वारती बोलें कोई बोलें शिरिभागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती ये अमर ग्रंथ ये मूति पंथ ये पंचम वेद निराला नव जोति जगाने बाला ये अमर पंथ ये मुक्त पंथ ये पंचम वेद निराला नव जोति जगाने बाला हर नाम यही हर ज्यान यही जल के मंगल की आरती पापियों को पाप से है तारती श्रीक आप्मत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती ये सांदी कीत पाबन भूनीत पापों को मिटाने वाला ये अमर पंथ बापों को मिटाने वाला ये सुख करनी ये दुख हरनी जिरी मद सूजान की आरती पापियों को पाप से हैं तारती शिवाग वत भगवान की है आरती पापियों को पाप से हैं तारती ये मधुर बोल भगवंध खोल सरमार्ग बताने वाला बिगडी को बनाने बाला सिरी राम यही घंशाम यही रम के महमा की आरती पापियों को पाप से हैं तारती जले नसीतली करणं मुपरांत हो पुष्पै देवाधि बंधनात हस्ते अक्षत पुष्पान्या ग्रहित्वा हरियों यगनेन यगनमय जंत देवाध श्तानि धरमानि प्रथमान्या सन्नहों तेहनाक्वं महिमानहं सचंत्र यात्र पूर्वेश्पै साथ्या संत देवाध सेवंत काभ कुल चंपक पाटलब जै पुन्ना गजात करभी ररसाल पूस्वै बिलवप्रवाल मन्जरी भी त्वंपो जयामि जगति स्वरमे प्रसेदों नाना सुगंध पूस्पाने यता कालो भवानिचा पूस्पान्यलिर मयादत्व ग्रहाना परमेश्वरह मंत्र पुष्पान्यलिं समर पयामि त्वमेव माता चपिता त्वमेव त्वमेव वंधो चसका त्वमेव त्वमेव विध्या द्रविर्णम त्वमेव त्वमेव सरवं माम देव देव बोलिय भागवत भगवाने की सभी लोग आर्थी ले करके अपने अपने आशन पर बैठें पहले एक भजन स्रमन करें उपरांत जे जे श्री राधे उपरांत के बाद नावनों काओ गोगो उड़ाधारानी को हमारी श्यामा प्यारी को उड़ाधारानी को हमारी श्यामा प्यारी को मिसी रिसो नाम हमारी राधारानी को लाधरानी को हमारी शामा प्यारी को मिसरी सो मीठो नम हमारी लाधरानी को बाबा है ब्रशिभान को मर जी मईया की रती उब्रज मेवर सानो हम हमारी शाधरानी को मिसरी सो मीठो नम हमारी शाधरानी को मिश्य जेशों की भाना में हावारी राधा राजें हौआ तीनो लोग चोगे भुबनन की स्वामनी शामा जू तीनो लोग चोगे भुबनन की स्वामनी शामा जू उचरणन को चाकर शाम हमारी शाम प्यारी को चाकर शाम हमारी राधा राधी को मिश्य जो मीठो नाम हमारी राधा राधी को पुडा धरानी को हमारी शाम प्यारी को राधा राधा राधी को हमारी शाम प्यारी को जे जे स्री राधे राधे, राधे, राधे स्री कृष्णाय नमह स्री मद गोपी जन बल्लवाय नमह स्री मद आचार्य चरन कमले भ्यो नमह स्री गुष्णाय जी पर्मद आले भी नमह स्री गुरू चरन कमले भ्यो नमह स्री मात पित्री चरन कमले भ्यो नमह स्री पर्शोतम समारंभाम विष्ण स्वामी स्मध्यमाम अस्मधाचार्य पर्यंताम मंदे गुरू परंपराम अखंड मंड लाकारं व्याप्तम ये नचराचरं तदपदम दर्शतम येना तस्मै श्री गुरू वे नमह यंप्रप्रजंतम नपेतम पेतकृत्यम द्वैपायनो विरहकात तरिया जुहाव उत्रेतितनमयत यातरवो विनेदो स्तम्सर्वभूत हिर्दयम मुनिमान तो स्मे नारायनम नमस्कृत्यो नरम्चेव नरो तमं जेवीम सरस्वतीम व्यासम ततो जय मुझे रहे श्रीको बरधनना थे पाद युगलं हैंग बीन प्रियमं नित्यम स्रीम थुराधिपं सुखकरं स्रीवे थलेशं मुदा श्रीम द्वारबती शगो गुलपती स्रीगो गुलेंदम विभो श्रीमनम नमत मोहनम नटवरं श्रीवाले कृष्णम भजे दीवता बाले कृष्णश्य चतुर्वर्ग प्रदायक शिरोमे बाले कृष्णश्य पात नित्यम मम श्रुतिही बोलिय श्रीबाले कृष्णलाले कीजे स्रीगिरी राज धरणे कीजे श्याम सुंदर्शी अमने महारानी कीजे जगत गुरु शिवल्लबादी से कीजे उज्य सद्गुर्देव सी श्रीजी बाबा महाराजे कीजे जे जे स्रीगिरी राजे उपस्तित प्रभुपद प्रेमानुरागी जन परमाराध्य लाडले लाल भगवान सिबाल कृष्ण प्रभु की सहज प्राप्त अनकुम्पा से सद्गुर्देव भगवान के आशीरवाद से श्रीमद भागवद भगवान की कथा सब्ताह ज्यानियक्य के रूप में स्रवन करने का परमसोभाग्य प्राप्त हुआ है प्राचीन परमपरा है के जो भी शुबकर्म हम करें उस शुबकर्म के करने से पहले उसका महात्म हमें जान लेना चाहिए जो कर्म हम करने जा रहे हैं वो हमारे लिए कितना लाव प्रद है जो कर्म हम करने वाले हैं इसके करने से हमें कितने प्रकार का और क्या-क्या लाव होगा जाने बिन न होए परतीती बिन परतीत होए नहीं प्रीती कोई अन्जान व्यक्ति हमारे बराबर में बैठा है हम उसे जानते नहीं है किसी भी तरह का भाव उसके प्रति हमारे हिर्दे में नहीं होगा पता नहीं कौन बैठा है और मालूम पढ़ जाए कि यह बहुत गुणवान व्यक्ति है या कोई जिलादकारी है या कोई बड़ा संत है अत्वा कोई बहुत बड़ा कलाकार है या कोई सिनेमा जगत का हीरो है उसका महत जानते ही हमारा उसके प्रती आचरण बदल जाता है तुरंत हमारा body language change हो जाती है way of talking change हो जाता है भावना बदल जाती है हम बड़े आदर के साथ सम्मान देते हुए बारता लाप करने लगते हैं साथ जिन्दक जो श्रीमत भागवत की कथा हमें श्रवन करनी है पद्मपुराण के उत्तरखंड में छे अध्यायों में भागवत के रचेता श्रीवेदप्यास भगवान ने स्रीमत भागवत जी का महत्म गाया है सर्वप्रतम हम भागवत जी का महत्म श्रवन करेंगे तदुपरांत भागवत भगवान की कथा श्रवन करेंगे कोई भी कार्य भगवान को प्रणाम करके ही प्रारंब करना चाहिए जिस ग्रंध के आरंब में मध्य में और अंत में भगवान को प्रणाम किया जाता है वह ग्रंध पढ़ने से, सुनने से, कहने से, हर प्रकार से हमारे लिए मंगल प्रद होता है महात्म की पहली अध्याय का पहला श्लोक सिव्याश जी सिक्रश्न कनिया को प्रणाम कर रहे है सच्चितानन्द रूपाय विश्वोत पत्याद हे तवे तापत्रे विनाशाय सिक्रश्नाय वयम नमः वयम नमः वयम माने हम सब भगवान से क्रश्न को प्रणाम करते हैं ये श्लोक भगवान का बिजिटिंग कार्ड है छोटा सा परचय है इसमें ठाकुरदी का हम कौन से क्रश्न को प्रणाम कर रहे हैं वोले सच्चितानन्द रूपाय जो सच्चितानन्द रूप है क्यों जी सच्चिदानंद किसे कहते हैं तीन अक्षरों को मिलकर के एक शब्द बनता है सद, चिद और आनंद तीनों को मिलाकर के सच्चिदानंद सद माने सत्य भगवान हमेशा सत्य है कितने लोग हुए जनों ने प्रयास किया कि भगवान को हम जूटा बता दें कालपनिक बता दें हिरनियाक, शिरनक, शपू, रावण, कुम्बकरण दंतरवक्र, शशुपाल, औरंग, जेव बरतमान में भी कुछ अंधे लोग हैं जो कहते हैं कि ये सारी माइथोलोजी है ये सारी कल्पना मात्र है भगवान सत्य थे, सत्य है, सत्य ही रहेंगे भगवान का नाम सत्य नाराण है उन्हें कभी भी कोई जुटला नहीं सकता सत्य कोई ही सद कहा गया है दूसरा अक्षर है चिद चिद माने चिरनजीव, हमेशा रहने वाले चिरंजीव उसे कहते हैं जिसकी मृत्यों नहीं होती अश्वत्वामा राजा बली हनमान जी महराज व्यास जी करपा चार विवीशन अपरुशराम जी इन साथों को चिरंजीव कहा गया है लेकिन एक बात हमें पता होनी चाहिए कि जब कल्युक के अंत में महाप्रले होती है तब ये सातों चिरंजीब भी भगवान के चर्णों में समाहित हो जाते हैं कौन बचता है अकेले बाल कृष्ण प्रभू बट के पत्ते पर नगन लेटे हुए और अपने चर्ण का अंगुठा अपने मुखार विंद में देते हुए दर्शन देते हैं बटस से पत्रस से पुटे से आनम बालम मकुंदम मनसास मरामी चिरंजीव के वल कृष्ण ही है शादी के काड को सजाने के लिए लड़का के नाम के आगे ची लगा देते हैं चिरंजीव का ची और लड़की के नाम के आगे क्या लगाते हैं अखंड सोभा के वती वाटसप पे हर चीज के नहीं नए अरथाते हैं बोले कार्ड पर जो ची लग रहा है इसका क्या मतलब है बोले शादी के बाद यह चीवी नहीं करेगा और और सो का मतलब है बोले अकेली सो के वरावर बोलो करश्ण कर नहीं आला की जहेए चिरंजीव कहकर के हम प्रसन वले ही हो जाएं लेकिन चिरंजीव केवल क्रश्न हैं इसलिए उनको चिद कहा चिद माने हमेशा रहने वाले हैं पहला नाम भगवान का सद दूसरा चिद तीसरा है आनंद जैसे गंगा जी गंगोत्री से निकलती हैं यमना जी यमनोत्री से निकलती हैं पूछे आनंद कहां से निकलता है तो भगवान के चरणों से आनंद निकलता है उनकी कथा सुनने में आनंद आता है उनका कीरतन करने में आनंद आता है उनका नाम इस्मरन करने में आनन्द आता है उनका नाम संकीरतन करने में आनन्द आता है और हमारे ब्रिजवासी कथावाचक कहते हैं कि आनन्द भगवान का जुड़मा भाई है जब नन्द मोहस्व होता है तब हम सब लोग कहते हैं नन्द के आनन्द भयो जय कनिया लाल की भगवान जब जन्म लेते हैं तभी आनंद की उत्पत्ती होती है जय सच्चिद आनंद घनपावन अस कह चले मनोज नसावन सच्चिद आनंद तीनों को मिला करके सच्चिद आनंद बनता है हम सच्चिदानंद जो सरूप हैं उनको प्रणाम कर रहे हैं जिनको हम प्रणाम कर रहे हैं उनकी सामर्थ कितनी है पावर कितनी है विश्व उत्पत्याद हे तवे उनकी इच्छा से विश्व की उत्पत्ती हो रही है सब कुछ रचा जा रहा है वो थोड़ा सा मुस्कुरा रहे हैं सबका पोशन हो रहा है चीटी को कन और हाती को मन सबको भोजन मिल रहा है सबका पोशन केवल उनके मुस्कुराने से हो रहा है ब्रगोटे विला से स्रिष्टेले होई जब उनका मन होता है कि खेल पूरा होगे आप सब खतम करना है वो जड़ा अपनी भ्रगटी को टेड़ा करते हैं प्रले की रचना हो जाती है उनी की इच्छा से सब कुछ उनी के चर्णों में समाहित हो जाता है जो उत्पन करने में सामर्थबान है जो पोशन करने में सामर्थबान है और जो प्रले करने में सामर्थबान है उनसी कृष्ण को हम और आप प्रणाम कर रहे हैं अंग्रेजी में भगवान को क्या कहते हैं गौड, G-O-D जी फोर जनेरेटर महाने उत्पन करने वाला O4 operator मने संचालन करने वाला और D से dismantle करने वाला प्रलेवी वही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता क्यों जी जो सच्चिदा अनंद है जो विश्व की उत्पत्ति आधि करने वाले हैं हम उनको प्रणाम करेंगे तो हमें क्या लाव होगा वोले बहुत बड़ा लाव होगा भगवान के चरणों में प्रणाम करने से तापों का विनाश हो जाएगा हर मनश्य को तीन प्रकार के कष्ट सता ते हैं दैएक दैविक भोटिक तापा राम राज का हो नहीं ब्यापा खांसी जुखाम बुखार शरीर में जो बीमारियां हो रही इनको देहिक ताप कहा गया है कोरोना, भूकंप, ज्वाला मुखी फट जाना, बाड आ जाना, बादल फट जाना, सुनामी आ जाना ये जो हमें हानिया होती हैं ये देवताओं के रिष्ट होने पर होती हैं जब पंच महाबूत रिष्ट होते हैं दैविक टाप और जो भौतिक बस्तु हमने अपनी सुबदा के लिए बनाई गाड़ी बनाई यात्रा करने को और एक्सिडेंट हो जाए तो कष्ट हुआ ये जो कष्ट हुआ ये भौतिक टाप कहलाता है भगवान के चरणों में प्रणाम करने से तीनों प्रकार के टाप नश्ट हो जाते हैं जासुनाम भवभेशज हरन घोर त्रय शोल सुहिद याल मोहित होई पर सदा रहें अनकूल बोलिये बाले कृष्ट लाले कीजे स्री शुकदेव जी को प्रणाम किया और भागवजी का महत्त्म कहने लगे एक नेमशारण नाम का तीर्थ है जहां पर भगवान ने अपना चक्र भेजा हुआ है एक रिशी है जिनका नाम है शुनक रिशी जैसे आजकल यूनिवर्सिटी होती है प्राचीन काल में एक विवस्ता होती थी जो रिशी अपने आस्रम में दसजार शिशों के रहने की भूजन की पढ़ने की विवस्ता कर सकते थे उनको कुलपती कहा जाता था और जो रिशी अपने आस्रम में एक लाख शिशों के रहने की भूजन की पढ़ने की विवस्ता करने में सामर्थवान होते थे उनको कुलपती कहते थे ऐसे ही कुलपती एक रिशी हैं शुनक रिशी और उनके अठासी हजार शिशे हैं और उन अठासी हजार शिशों ने अपना नाम अपने गुर्देव के नाम से रख लिया है गुरु जी का नाम है शुनक रिशी और शिशों का नाम है शुनक रिशी जैसे लाइन्स क्लब के मेंबर अपने आगे लाइन लगा लेते हैं बली बिल्ली से डड़ते हो पर लाइन फलाने लाल जी लाइन फलाने जी लाइन लगाते ही मालूम पड़ता है कि लाइन्स क्लब के मेंबर हो गए ऐसे ही जब शोनक रिशी नाम आए ना साथ दिन तक कता में हमको इमेजिन करना है जैसे कौरव केते ही हम जान जाते हैं सो के बारे में बात हो रही है पांडव केते ही हम जान जाते हैं पांच को संबोधन किया जा रहा है सनकादिक बोलते ही हम जान जाते हैं चार के बारे में चर्चा हो रही है इसी प्रकार शौनक रिशी जब भी बोला जाए तो 88,000 की कल्पना करनी है 88,000 रिशीयों ने संकल्प किया एक हजार वर्ष तक हम भगवान की कथा सुनेंगे भगवान के पास महुँच गए महाराज, एक हजार वर्ष तक आपकी कथा सुननी है कोई ऐसी जगे बताईए एक हजार वर्ष तक जहां आधी नहीं आए, तूफान ना आए, बार ना आए, भूकम ना आए लुटे रे लूटे नहीं, जंगल में आग नहीं लगे किसी वी प्रकार का विवदान एक हजार वर्ष तक ना आए, ऐसा इस्थान बतलाई है श्रीमन नाराण प्रसन हो गए, भगवान ने अपना चक्र गुमाया, फेका जहां जाकर के वो चक्र रुका, अरने माने बन, निमिश माने चक्र जिस बन में भगवान का चक्र गया, उस बन का नाम नेमिशारन पड़ गया नेमिशे सूतमा सीनम, अविबाद्य महामतिम, कथा अम्रतरसा स्वाद कुशल शोन को प्रबीद 88,000 इशीमा कथा सुनने के लिए खटे हुए हैं, 1000 वर्ष तक कथा कौन सुनाएगा कोई मिल जाए तो बढ़िया नहीं, तो हम में से एक जना उबर बैठ जाएगा 87,9999 नीचे बैठ करके कथा सुनेंगे और जब एक जना ठक जाएगा तो उसको उतार लेंगे, दूसरे को बिठा देंगे पर लगातार कथा चलती रहेगी इनका अच्छा संकल बठा, तभी सन्योग से वहाँ पर एक रिशी पधारे और इन रिशी का नाम है, स्री सूत जी महराज थोड़ा नाम याद करने के प्रयास करें, आप लोग अच्छा रहेगा जो कथा सुनने वाले हैं, वो शोनक रिशी हैं, उनकी संख्या 88,000 है और जो कथा सुनाने आए हैं, उनका नाम है, सूत जी महराज याद रखें हो सकता है, कौन बनेगा करोणपती में कभी प्रशना आजाए और आपका काम बन जाए तो रहं से याद करने का प्रयास करेंगे सूत जी महराज शुकदेव जी के शिश्य हैं, बहुत विद्धवान हैं अठा सीरजा रिश्यों ने प्रणाम किया वुलि महराज आप आगे आनन्द आगेया अज्यान ध्ध्वान तविद्ध्वन सह कोटे सूरिय समप्रभव एक सूर्य उद्य हो जाए तो आधी प्रश्वी का अंदकार चला जाता है आप हमारे हिर्दय के अज्यान रुभी अंदकार को दूर करने के लिए करोणों सूरि के समान हैं, हम आपको प्रणाम करते हैं महराज करपा करके हमें कथा सुनाईए अब हमारा प्रश्वन है कि भागवत की ही कथा क्यों सुनी जाती है जबकि अठारे पुराण है, सत्रे उपनिशद है, चार वेद है, पांचमा महाबारत है, श्रीमद भगवत गीता है अनेक उप पुराण है और अनंद रामाण है, बालमिक रामाण रामण रामचरित मानस बहुत सारे सद्गरंत हैं फिर हम लोग भागवत की ही कथा क्यों सुनना चाहते हैं यहां पर अठा सी हजार रिशियोंने का कथा सुनाईए और सुनाने वाले सूत जीने का कौन सी कथा सुना हूँ अठा सी हजार रिशियोंने का हमारे मन में कुछ प्रशने हैं, कुछ शंकाएं हैं हमारे प्रश्णों का शंकाओं का समाधान जिस कथा से हो जाए वही कथा आप सुना दीजिए बताईए क्या पूछना चाहते हो कल्पना करो 88,000 कितनी बड़ी जगे में बैठे होंगे उन मेंसे कुछ लोगों ने हाथ उठाया खड़े हो जाओ क्या केना चाहते है सोता ख्या ये कथा सारम ममकर्ण रसायनम ए प्रभो आप हमें जो भी कथा सुनाएं और हमारे कथा जगने वाली होनी चाहिए तीन तरह की कथा होती है आप कथा, जग कथा और राम कथा कथा बाचक केवल अपने अपने वारे में बताए के मैं विदेश गया के मैं वहाँ गया और एक बार ऐसा हुआ फिर यह हुआ कथा सुनने से ना सुनने वाले का कल्यान ना सुनाने वाले का कल्यान आप कथा दूसरी है जग कथा एक था राजा एक थीरा नहीं दोनों मर के खतम कहानी काली टाइम पास हो रहा है कोई फायदा नहीं और तीसरी है राम कथा जिसमें भगवान के लीलाओं की चर्चा करी जाए ऐसी कथा सुनने वाले का भी कल्यान और सुनाने वाले का भी कल्यान करती है माराज आप जो कथा सुनाएं न वो सार गर्वेत हो और हमारे कानों को प्रिय लगने वाली होनी चाहिए ठीक है फैट जाओ अब दूसरे लोगों ने का माराज हमारी भी कुछ इच्छा है क्या भक्ती ग्यान विराग आप तो दिवे को बर्दते महान आप जो कथा सुनाएं उससे ज्ञान आजाए भगवान के बारे में जानकरी आजाए बैराग आजाए भक्ती आजाए आपकी कथा ज्यान वेराग भक्ती देने वाली हो लेकिन एक चीज साथ में जरूर चाहिए क्या विवेको बर्दते महान विवेक होना बहुत जरूरी है विवेक माने सेंस ज्ञान में भी सेंस चाहिए कब बोलना कब नहीं बोलना कितना बोलना क्या बताना क्या नहीं बताना यह नहीं कि हम सबको ज्ञान माटने लग जाएं बिना पूछे सला देने लग जाएं तो वो ग्यान भी वेकार हो जाता है बैरागे बैरागे में भी विवेक होना बहुत जरूरी है सवेरे स्कूल में बच्चे जाने हैं बच्चों का टिपिन बनाने का टाइम है मुशी समय मंदर जा रही है कहां जा रही हो वो ले बैरागे हो गया है हमको हम तो का नहीं है भगवान की भग्ती में भी बिवेक का होना बहुत जरूरी है ज्ञान वेरा के भक्ती बिवेक के साथ हमारे आचरण में आ जाएं ऐसी कथा हमें सुनाई है वो लोग बैठ गए अब तीसरे लोग खड़े हो गए आप लोग क्या चाहते हो माया मोह निराशश्य व जब कोई भगवान की ओर जाता है तो दो लोग भगवान तक नहीं पहुंचने देते हैं एक पीछे से खींचता है उसका नाम है मोह और एक आगे से ड़का देती है वो है माया ये मोह और माया दोनों भगवान तक नहीं जाने देते हैं बड़िया ऐसी कथा सुनाई है कि हम हमारा माया और मोह से पीछा छूट जाए बैठ जाईए अब और लोग खड़े हो गए उमारा हमारी भी कुछ इच्छा है क्या इच्छा है यह गोरे कलो प्रायो जीवस्चाम सुरताम गता क्लेशा क्रांत श्यतस्रेव शोधने किमपरा यणंद इस कल्यों के कारण लोगों की बुद्धी खराब होती जा रही है महरा बिनाकारण आपस में लड़ना जगणना बिनाकारण आपस में बूलना बंद कर देना बिनाकारण के एक दूसरे से रार ठान लेना ऐसी कथा सुनाई है कि कल्यों का प्रभाव नश्ट हो जाए जितना प्रभाव हमारे पर ना पड़े ऐसी भी कथा चाहिए ठीक है प्रयास करते हैं बैटिये और क्या चाहिए कथा से से शाम्यद्ववेश्रियो पावनानाम्च पावनम् कृष्ण प्राप्ति करम्षश्वद साधनम् तद बदाधुना ए प्रभो आपकी कथा के द्वारा भगवान सीक्रश्ण से मिलाने वाला पावन एवं आधनिक साधन हमें बतलाईए भगवान से कैसे मिलना होगा से कृष्ण कनिया कैसे मिलेंगे भगवान को मिलाने वाला साधन बतलाईए लेकिन साधन आधने को होना चाहिए और पावन होना चाहिए यह नहीं कि मुरगा की बली चलादो भगवान मिल जाएंगे यह पावन साधन नहीं है भटकाने वाला साधन नहीं चाहिए हमें सीधा भगवान के चरणों में पहुंचाने वाला साधन चाहिए कथा सुननी है एक और इच्छाएं कितनी है एक आदमी डाक्टर के यहां गया पगल में बिठा लिया क्या भीमारी है वो ले सिर में दर्द हो रहा है डाक्टर ने दवाई लिख दी और वो ले जीवी मिचला रहा है दवाई लिख दी और वो ले गुटने में भी दर्द है डाक्टर ने दवाई लिख दी और वो ले पीठ में भी दर्द है दवाई लिख दी और वो ले पेट में भी दर्द है फिर दवाई लिख दी और वो ले चक्कर भी आ रहे हैं फिर दबाई ले लो इतनी बीमारियां बताई पूरा पर्चा बर गया डाक्टर को फीच दी और बहर जा करके कमपाउंडर से दबाई ले लो अगला बाहर गया और कमपाउंडर से बोला भाई पचास रुपे अलग से ले ले पर ये बता दे सिट दर्द की गोली कौन सी है घुटने के दर्द की गोली कौन सी है पेट के दर्द की गोली कौन सी है कमपाउंडर बोला लोग तो ये पूछते है खाली पेट कौन सी है बोजन के बाद कौन सी है सोते समय की कौन सी है तुम ये अलग-अलग भीमारी की क्यों चाट रहे हो वोले सच बात ये है कि पेट में दर्द मम्मी के हो रहा है गुट्रे में दर्द दादी के हो रहा है और सिर में दर्द ताउजी के है सब को अलग लाता तो अलग-अलग फीश देनी पड़ती अलग-अलग पर्चा बनमाना पड़ता एक जने की फीश दे कर और सब की दवाई ले जा रहा हूं घर में जाकर के बांट दूँगा गुटने के दर्द वाली गुटने को और पेर दर्द वाली पेर वाले को एक जने की फीश से और सब का काम बन जाएगा बोलो भागवत भगवाने की जे इतना टाइम हमारे पास कहा है कि हम ग्यान वेरा के भक्ती के लिए एक बार कता सुने और माया मोह से पीछा छुडाने के लिए फिर कता सुने कल्युक का प्रभावनश्ट करने के लिए फिर कता सुने सार गर्वित कानों को प्रियलगने वाली कता कहीं और से आए और सीक्रश्न कनियां से मिलाने वाली कता हमको अलग जाईए सारे प्रश्ण हमारे जिस कथा से पूरे होते हों मैं वही कथा चाईए स्री सूत जी महराज ने कहा श्रीमद भागवतम शास्त्रम कलो की रेणभाशतम कालब ब्याल मुखक ग्रास तर्च रेणःः शहेतवे ये कल्युक काल बनकर के हमारे सामने आ रहा है सर्प बनकर के आ रहा है ये श्रीमद भागवत की कथा ही हमें इससे मुक्ती दिलाने वाली है कई जन्मों के पूर्णे जब इखटे होते हैं न तब जाकर के भागवत कथा सुनने का परम सौभा की प्राप्त होता है हमारे गुर्देव कहते थे एक लाख लोगों मन में बिचार करते हैं कि कभी भागवत की कथा सुनेंगे और उन एक लाख में से एक हजार लोग निरने कर पाते हैं फलानी तारिक से फलानी जगे हम कथा सुनने जाएंगे और उन एक हजार में से सो लोग कथा के हौल तक आ पाते हैं और उन सो लोगों में से कोई दस लोग ध्यान लगा करके कथा सुन पाते हैं कोई-कोई तो मोबाइल लेकर उठकर के बाहर चले जाते हैं 24 गंटे में 4 गंटे का समय हम लोगों ने कथा के लिए रखा है बागी के 20 गंटे मोबाइल के लिए मोबाइल वालों के लिए घर वालों के लिए घर के लिए सब काम के लिए हमारे पास हैं चार घंटे में भी बीस मिनट आरती पुश्पान जली में निकल जाएगा साड़े तीन घंटे लगवग हम लोगों को कथा स्रवन करनी है उसमें भी बहुत से लोग इधर उधर जाना पसंद करेंगे बजाए कथा सुनने के कई जन्मों के पूर्णे खटे होते तब जाकर के ये सोभाग्य प्राप्त होता है अठा सी अजार रिश्यों को कोई ज़्यादा आकर्शन अभी भागवत कथा की तरफ नहीं हुआ स्री सूती जी ने विचार किया पहले मैं भागवत का महत्तम समन कराता हूँ बाद में भागवत की कथा सुनाऊंगा परिक्षते कथां बक्तुम सवायां संस्त देशुके सुदा कुम्भम ग्रहित्वेव देवास्तत्र समागमन हेरशियो एक बार गंगा के किनारे शुकताल नाम के तीर्थ में पांडवों के पोते राजा परिक्षत को स्री शुकदेव जी भागवत की कथा सुना रहे थे जितना नामी व्यक्ति कथा कराता है जितना नामी कथा वाचक कथा कहने वाला होता है उतनी भीड जादा होती है सारी प्रत्वी का राजा जब कथा सुन रहा हो चक्रवर्ती राजा परिक्षित और भगवान व्यास जी के पुत्र स्री शुकदे महाप्रभू कथा सुना रहे हो तो कल्पना करी जाए कितनी भीड गंगा के किनारे कथा सुन रही होगी उस भड़ी भीर में देवता लोग सोने के कलश में अम्रत लेकर के और कथा के बीचों बीच में आगे बीचों बीच में लाके अम्रत का कुम्ब सामने रख दिया और शुकदेव जी को प्रणाम करके कहा मारा ये परिक्षित राजा मरने के डर के मारे कथा सुन रहा है हम अम्रत लेकर के आए हैं अम्रत आमाने नहीं म्रत माने मरता जो इसे पी लेता है उसकी मरत्यों नहीं होती है आप ये कथा हमें सुना दीजिए और ये जो अम्रत है ये राजा को पिला दीजिए इसका भी काम बन जाएगा और हमारा भी काम बन जाएगा शुकदेव जी ने का उठो और यहां से अपना अम्रत उठाओ और गेट आउट भार हो जाओ यहां से जाओ सिदे लोगों ने का इतने लोग बैठे इनको भी बिठा ले थे वले नहीं नहीं राम कथा के ते अधिकारी जिनके सत संगत अते प्यारी जिनका भगवान के चरणों में प्रेम हैं वो ही कथा सुनने के अधिकारी हैं यह तो ब्यापार करने आए हैं एक्स्चेंज करने यह ले लो और यह दिदो कव स्वधा कव कथा लोके कव काच्च कव मनिर्माल ब्रह्म रातो विचारिये व तदा देवान जहासः किसी से काजा इतना वड़ा शीशा ले लो और छोटा सा हीरा हमें वदले में दे दो कोई काच्च के वदले हीरा दे पाएगा नहीं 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 कभी भी नहीं दुनिया के किसी भी वस्तु के बदले में श्रीमद भागवत कथा को प्राप्त करना संभव कभी भी नहीं है एक बार शिवाजी के गुर्देव स्वामी रामदास समर्थ गुरु रामदास जी ने शिवाजी से कहा शिवा क्या तुम शेरनी का दूद ला सकते हो जी गुरुजी मैं लियाओंगा मुझे नहीं लग रहा कि तुम ला पाओगे अच्छा मैं ला के दिखाता हूँ तलबार उठाई हो चलने लगे ठेरो तुम नहीं ला पाओगे क्यों गुरुदेव आपको हमारी भीरता पर शंका है नहीं भीरता पर नहीं बुद्धी पर तुम्हें यह जानकारी नहीं है कि शेरनी का दूद केवल सोने के बरतन में ही ठेरता है और पात्र में लेते ही वो फट जाएगा उसका गुण समाप्त हो जाएगा वो विश्वन जाएगा तलवार के साथ कुम कोई सोने का कटोरा या कोई गिलास या और बरतन लेते तो मुझे विश्वास होता कि तुम सेरनी का दूद ला सकते हो जिस प्रकार सेरनी का दूद सोने के बरतन में ही रुकता है इसी प्रकार भगवान की कथा भक्तों के ही इर्दे में ठेरती है और लोग उस कथा के सुनने के अधकारी नहीं हो सकते देवता अमरत का कलश लेकर के मू लटकाए हुए बापस जा रहे थे रास्ते में ब्रमा जी मिल गए ब्रमा जी ने पूछा क्या बात है कैसे तेरा लटका है बोले महराज आज धर्ती पर गंगा किनारे शुक्ताल गए हमने का कथा हमें दे दो मना कर दिया गया ब्रमा जी आप ही बढ़े क्या भागवत की क्या हमारे अमरत से जादा स्रेष्ट है ब्रमा जी ने का एक उपजर्वेशन करके देखते हैं एक प्रयोग करते हैं सत्य लोके तुलाम बद्ध्वा तोलियस साधनान्य जो लगुनन्याने जातानी गौरवेणे इडम महत ब्रमा जी के लोक के दो नाम हैं ब्रह्म लोक और सत्य लोक सत्य लोके बनाया तराजू के एक प्रड़े में भागवत भगवान को विराजमान किया गया और एक प्रड़े में इंडर का बैभव कोवेर का सारी संबन्नता और जिन देवताओं के पास जो भी उनका सर्वो परी था सव रख करके अम्रत का कुंड अम्रत का कलश रख दिया भारी हो सोभु भी गयो हलको गयो अकाश जिस प्रड़े में भागवत भगवान विराजमान हैं वो तो धर्ती को छूग गया और अम्रत का पलड़ा आकाश में जोके खाने लगा सारे देवताओं श्रीमद भागवत की परक्रमा करके जैजे कार करने लगे बोलो भागवत भगवाने कीजे अवक्तान तांश विज्यायन ददौ सकता मृताओं श्रीमद भागवती बारता सुराणाम अपिदौलवा ये भागवत की कथा देवताओं के लिए भी दौलव है अब अठा सी एजार इश्यों में कुछ चार्म बना अच्छा देवताओं के लिए भी दौलव है अम्रत के बदले भी नहीं सुनाईगी अब हम जरूर सुनेंगे लेकिन एक बात बताइए इस कथा की परंपरा क्या है ये कहां से प्रारब हुई है किसने किसको सुनाई और आपने किस से सुनी है हर आदमी को ब्रांडेड आइटम चाहिए ऐसा तो नहीं कता तुम अपने मंद से बना करके सुना रहे हो परंपरा वाली कता होनी चाहिए हमारे मंगला चरन का यही श्लोक है स्री पुर्शोत्तम समारम माम विश्ण स्वामी परंपरा भगवान की परंपरा में यह कता हो रही है आदिपुर्श भगवान नाराएं ने यह कता अपने हिरजय से प्रगट करी स्रीमन नाराएं ने यह कता ब्रह्मा जी के लिए सुनाई ब्रह्मा जी ने यही भागवत कता सनकादिकों के लिए सुनाई सनकादिकों ने यही कता नारत जी के लिए सुनाई नारज जी ने यह कथा स्री वेदव्यास भगवान के लिए समण कराई वेदव्यास जी ने यह कथा स्री शुकदेव जी को सुनाई और शुकदेव जी शुकदाल में जब राजा परक्षित को सुना रहे थे स्री सूत जी ने कावले मैं भी वहां बैठ करके सुन रहा था वही कथा नेमशारण में मैं आप लोगों को सुनाऊंगा ठेरिये महाराज मन में एक खलवली और मच गई ब्रह्मा जी कथा सुने नारायन सुना में बहुत बढ़िया बात सनकादिक सुने ब्रह्मा जी सुनाए बहुत बढ़िया बात लेकिन नाराजी साथ दिन तक चैन से बैठ करके कथा सुने ये कैसे संभव नहीं है संभव हो सकता है बहुष सारी कामनाओं से कथा कराते हैं बेटा हो जाए पित्रिश्वरों की मोक्ष हो जाए राज्य बढ़ जाए संबत्ती बढ़ जाए भगवान की वक्ती बढ़ जाए नारजी को इन में से कोई भी कामना नहीं है महराज हमें बताईए नारजी ने साथ दिन तक चैन से बैठ करके कथा क्यों सुने ही क्या कारण बना जो नारजी बैठ करके कथा सुने एक दाही विशालायाम चत्वार रशयो मला ससंगार्थम समायाता दद्रशो स्तत्र नारदम एक बार की बात है सनकादिक बद्रीनाद धाम में ससंग कर रहे थे एक एक तीर्थ के कई कई नाम होते हैं सिवरंदावन को श्री धाम भी कहते हैं हरिद्वार को हरीद्वार, हरिद्वार और गंगा द्वार तीन नाम दिये गए माया पुरी भी कहा गया है इसी प्रकार एक इस्थान है बद्रीनाद धाम उसका दूसरा नाम है बद्री बन बद्री माने बेर बेर ही बेर का वहाँ पर बन था जैसे ब्रंदा माने तुलसी जान तुलसी ही तुलसी का बन वो इस्थान ब्रंदा बन इसी प्रकार बद्री बन और उस बद्रीवन राज्य के राजा थे जिनका नाम था विशाल सिंग विशाल सिंग के संताम नहीं थी वो बद्रीनात भगवान के भक्त थे स्रीमन नारायन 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 हर समय भगवान का वजन किया करते थे एक दिन भगवान प्रगट हो गए बरदान मांगो बरदान मांगा महाराज मेरा नाम हो जाए नाम दो चीज़ों से होता है जा तो बहुत ज़्यादा धन संबत्ती हो फलाना महल किसने बनवाया उले पलाने राजाने वहां का मंदिर किसने वनमाया पलाने राजाने महाराज मेरे यहां संबत्ती नहीं है या संतती से नाम होता है कि उसका वंश चला रहा है मेरे संतान भी नहीं है ना संबत्ती है और ना संतती है मैं चाहता हूँ मेरा नाम हो जाए बद्री नारान भगवान ने कहा तुमारे नाम को हम अपने नाम के साथ जोड़ लेते हैं जब कोई हमारी जय बोलेगा तो तुमारी भी जय अपने आप लग जाएगी बोलो बद्री विशाल भगवान की जय विशाल नाम भगवान के भक्त का है वहां के राजा का है बगवान ने अपने साथ जोड़ लिया तो बगवान का नाम में बद्री विशाल बगवान हो गया यहां पदम पुरान में एक जाही विशाला याम चत्वार अरशे ओमला एक बार चारों सनका देख बद्री ना धाम में सस्थं कर रहे थे और उन्होंने नारज जी को आते हुए देखा जो नारज जी अर्शमें भीना वजाते हरगुणगाते कीतन करते रसबर्शाते आते हैं वो नारज जी आज बड़े सुस्त आ रहे हैं सनका दिकों ने पूछा लोग विक्रे मुक्तस्या नारदस्या इस्तिरश्टिच विदश्रवे पूरते ही सहां महारत क्या बात है आपने ये चेरा कैसे लटका रखा है कतम ब्रह्मन दीख मुख कुतस्चिंता तुरोभवान तुरतम गम्मते कुत्र कुतस्चा गमनम्तवां ऐसा लगता है आपको कहीं जाने की जल्दी है या कहीं आप ऐसी जगे से आरहे हैं जहां आप तो लोक फिग्रे से मुक्त हैं जितने भी देवता हैं न सब के पास अपना अपना भवन हैं शिव लोक वरुन लोक यम लोक इंद्र लोक ब्रह्म लोक आपका कोई लोक नहीं है ना आउस्टेक्स ना वाटर टेक्स ना कोई मेंटीनेंस जितने देवता हैं सब के पास बाह देवताओं पर बाहन है, आपके पास कोई बाहन भी नहीं है, कहां मादा जाए, कहां रखा जाए, कब बदला जाए, कभी सर्विस करानी है, नहीं नहीं, कोई आपके पास टेंशन है ही नहीं, और सबसे बड़ा मेंटिनेंस होता है घरवाली का और घर का, वो भी आपके पास नहीं है फिर माराज आप क्यों उदास हो रहे हैं जब हम लोग ट्रेन से यात्रा करते हैं न तो अपने घर से ले करके सीट पर बैठने तक चैरे पर चार अवस्ता दिखाई देती हैं घर से ले करके रेलवे पिलेट फारम तक बेकरारी अरे जाम नहीं मिल जाए ट्रेन नहीं छूट जाए समय पहुँचेंगे के नहीं पता नहीं कौन से पिलेट फारम पर आएगी घर से निकलेंगे और रेलवे इस्टेशन पिले बेकरारी खतम और इंतिजारी शिरू बारवार देखते हैं हमारी वाली तो नहीं आरही बारवार नम्मरिंग पढ़ते हैं चरचा करते हैं कल कितनी लेट आई थी अब तो राइट टाइम आ जाएगी ना ओ जैसे ही ट्रेन आ गई इंतिजारी खतम और फोश्दारी श्रूय पहले मैं बैठ हूँगा, पहले मेरा सामान रखा जाएगा, ये सीट नहीं नहीं है आगा बढ़ो तुम यह सामान नहीं रख सकते और जब सारा सामान जम गया फिर आराम से बैठ गये, फोस्दारी खतम हो जमी दारी श्रूय ये सीट हमारी है इन पर कोई और नहीं बैट दाए कभी-कभी तो गड़बड हो जाती है एक आदमी अकेला बैठा और बगल में रुमाल बिचा लिया भाई रुमाल हटाओ हमें बैटना है नहीं नहीं जहां रुमाल हमने बिचा दिया वो सीट हमारी हो गई अगले ने जिम में सनुमाल लिकाल के उसी के सिर्पे बिचा दिया वो ले अब तुम हमारे हो गए वो लोग करश्न का नहीं आला हले नारद भाबा आपके चेरे पर उदासी कैसी है सी नारद जी ने का मैं तीर थे आत्रा करने गया हम तो प्रत्वीम्यातो ग्यात्वा सरवो तमामिते पुश्करम्च प्रयागम्च काशिम गोदावरीम्तथा मेरे प्रत्वी के तीर्थों के गया इसका मतलब प्रत्वी के अलाबा भी तीर्थ हैं उपर के साथ लोकों में भी हैं और नीचे के साथ लोकों में भी तीर्थ हैं जितने आस्मान में तारे हैं इसकंद पुरान में प्रमान है कि लगवक तीन करोड तारे हैं और तीन करोड ही तीर्थ हैं और उन तीर्थों का दर्शन नारज जी और हन्मान जी महराज ने किया है बागी सभी तीर्थों में जाना नारजी नेका मैंने प्रत्वी के तीर्थों में जाकर दुर्दरशा देखी हरिद्वार पुरुक्षेत्र रामेश्वरम स्री रंगम पुष्कर प्रयाग काशी गोदावरी इन तीर्थों में मैंने जाकर के देखा दूर दूर तक कोई सत्य बोलने वाला दिखाई नहीं देता, किसी पर विश्वास की आदा है सब अपना पेट भरने में लगे हैं, लोगों को ठगने में लगे हुए हैं तीर्थों में बाहर के लोग आ करके बस गयें, वहाँ पर व्यापार खोल दिये हैं, अनेक प्रकार के पाखंड निर्ता संतो विरक्ता सा परिग्रहा पाखंड लोगों में जादा अकर्शन हो गया है, जो बिरक्त थे, वो और जादा अपना इखटा करने लगे हैं तरुनी प्रभता के हे शाल को बुद्धिदाय का घरों में तरुनियों की चलती है, साले ही बुद्धिदाता हो गये हैं आश्रमा यवने रुद्धा तीथा नी सर्तस्तता, आश्रम नदी तीथ सब प्रदूशित हो गयें, सब का रंग बदल गया, ढंग बदल गया न योगी न इवसिद्धोभा, न ज्ञानी सत्क्रियों नरा, कलिदावा न ले नाद्या, साधनम भस्मताम गतम ना कोई सच्चा योगी दिखाई देता है, ना कोई सिद्ध दिखाई देता है, के वास्तब में काम कराई देगा ठगने में लगें हैं लोग ना कोई सच्चा ग्यानी दिखाई देता है ना कोई अच्छी क्रिया करने वाला दिखाई देता है कल्य गुरूपी दावादन ने सब को भस्म कर दिया है हम जा रहे थे बहुत जोर के जगड़े की अवा जा रही थी एक आश्रम में से हमने का ये किसका आश्रम है वोले मौनी बाबा का है और आगे चले बहुत सारे बच्चे खेल रहे थे ये किसका आश्रम है वोले ब्रमचारी जी का है और आगे चले बड़ी बड़ी गाड़ियां खड़ी थी ये आश्रम किसका है उले त्यागी बाबा का है बड़ा सब कुछ उल्टा उल्टा देखा तीर्थों में ऐसे दोश देखते देखते मैं शिविन्दावन धाम पहुंच गया यत्र लीला हरे रभूद जहां भगवान ने अनेक लीलाएं करी है वहाँ क्या दोश देखा नारजी नहीं नहीं वहाँ पर दोश नहीं देखा वहाँ एक आश्र देखा तत्राश्र यम्याद्रिष्टम शूयतांतन मनीश् marginal ये मनिश्वरों वहाँ मुझे आश्र दिखाई दिया कौन सा? एक आतो तरुनी तत्र निशन्ना खिन्न मानसा ब्रिद्यव दव पतिदव पार्शव निश्य संताव चेतनव एक जवान इस्त्री एक पिड़ के नीचे बैठी हुई थी ये कोई आश्यर की बात नहीं है लोग पिड़के नीचे ही तो बैठते हैं और कहा बैठते हैं दो मैलाएं आम के पिड़के नीचे बैठी हैं अपरेल के महीने में आम टपक गया आम से का तुम तो मैई जून में टपकते हो वोले तुम दोनों की बात सुन सुनके पहले ही पक गया इसलिए पहले टपकना पड़ा पेड़के नीचे तो लोग बैठते ही हैं ये क्या आश्यर है वोले आश्यर ये है के तरुणी इस्त्री की गोदी में दो बूड़े लोग सिर्रक करके लेटे हुए थे और आश्यर ये है के उन बूड़े लोगों को वो बेटा कह करके सम्मोधन कर रही थी उठो बेटा, जागो बेटा, खड़े हो जाओ बेटा दसियों महलाएं उसके चारों तरफ बैठी हैं पानी बिलाती है कोई हवा करती है कोई चमर ढुराती है जो भी सामने से निकलता है वो श्त्री कहती है ठहरो ठहरो रुको मेरा कश्ट सुनो मेरे कश्ट को दूर करने का प्रयास करो स्री नारत जी ने का मैं भी जब उसके सामने से निकला मुझे देख करके पुकार नहें लगी भो भो साधो छलम दिष्ट मच्चिन्ताम अपिनाशय जर्शनम तवलो कस्य सर्वथाग हरंपरं बाबा आपके दर्शन करने से तो मन को शांती मिल रही है निश्य ही आप मेरा कष्ट दूर करने में सामर्थवान होंगे ठेरिये ठेरिये मेरा कष्ट सुनिये नारत जी ने कहा कासित तुमका विमौचेमा नारियक कापत मलो चना बददेवी सविस्तारं सुस्य दुक्ष सिकारणं हे देवी आप कौन हो ये दोनों गोदी में लेटे हैं ये कौन है आपके साथ जो महलाएं हैं ये कौन है उस देवी ने कहा मेरा नाम भक्ती है ये दोनों मेरे बेटे हैं ग्यान और वेराग्या हम अपने युवा होने का उपाय खोजने लगे ग्यान वेरा के भक्ती बुलापे को दूर करने का उपाय खोजते खोजते ब्रिदावन धम में आगए ब्रिदावन में आते ही आश्यर हुआ भक्ती युवा हो गई और ग्यान वेरा के बूडे के बूडे रह गए गंगा, नर्वदा, कावेरी, तापती, सर्यो ये सारी नदियां हैं जो मैलाओं का रूप धारण करके मेरी सेवा के लिए आ गई है ब्रंदावन अम्पन प्राप्यो नवनेव सरोपने नारद बाबा ब्रंदावन को पा करके मैं युवा हो गई लेकिन कोई मा कभी प्रसंद नहीं रह सकती अगर उनके बच्चेओं को तखलीप है आप मेरा कष्ट दूर करिए चिंता मत करो जिन्होंने भरी सवा में दृपदी की लाज बचाई वो कहीं कनियां चले नहीं गए हैं वो तुमारा कष्ट जरूर दूर करेंगे जयते जगते मायाम यस्यकाया धवस्ते बचन रचन में कमके वलंचाक लईय ध्रुवपदे मपयातो यत्कृपातो ध्रवोयम सकलकुशलपात्रम ब्रह्मपुत्रम नतासमे ये ब्रह्मा जी के बेटा नारद बावा हम आपको प्रणाम करती हैं हम जानती हैं पांच बर्ष के बालक ध्रुवब ने आपकी करपा से ही ध्रुवपद प्राप्त कर लिया था बालक प्रहलाद के लिए भगवान खंबा बाड़ करके प्रगट हुए वो भी आपकी ही करपा थी आप हमारे उपर जरूर करपा करेंगे नारद जी अनेक तीठों का जल लाला करके ग्यानवेरा के भक्ती को पिला रहे हैं कई जगे का परसाद लाके खिला रहे हैं ग्यानवेरा के कान में कई धर्मकरंथों को बोल बोल करके सुना रहे हैं लेकिन कोई लाव नहीं हो रहा है लेकिन नारद जी को एक बात बार बार याद आ रही है ब्रिंदावनस्य संयोगाच पुनस्तम तर नीनवा धन्यम ब्रिंदावनम तेन भक्ती निद्यति यत्रच आहां ये ब्रिंदावन धाम धन्य है जहां जाने से भक्ती युबा हो जाती है मोबाइल में बैटरी खतम हो जाए तो चार्जिंग पे लगाना पड़ता है और चार्जिंग पे लगाते ही फिर से बैटरी चार्ज हो करके मोबाइल काम करने लगता है जब भी हमारे हिर्दे में भक्ती रूपी बैटरी कम होने लगे हमें चार्ज करने के लिए ब्रिंदावन जाना चाहिए। है इसे लोग आपस में राधे- राधे ही बोलते हैं। जहां जाओ वहीं भगवान का नाम कान में जाएगा। हर समयं बाता वर्ण राधा में क्रश्न में हो जाएगा। आईए मन से ब्रिंदावन चलते हैं दो मिनट के लिए सभी लोग सुनेंगे और गाएंगे सभी को बोलना है गाने से उड़ जाती है आलस से भाग जाता है भगवान का नाम मुखारविंद से निकलता है बहुत आनंदा है मन चल रे ब्रिंदावन धाम राधे राधे गाएंगे तुझे मिल जाएं शाम राधे राधे गाएंगे मन चल रे ब्रिंदावन धाम राधे राधे गाएंगे ब्रिंदावन में बागे बिहारी बागे बिहारी की महमा है न्यारी तेरी कोड़ी लगे नचे दाम राधे राधे गाएंगे राधे राधे गाएंगे शाम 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 गाएंगे तुझे दिल जाए शाम शाम राधे राधे गाएंगे मन चल रे ब्रिंदावन धाम राधे राधे गाएंगे मन चल रे ब्रिंदावन धाम राधे राधे गाएंगे ओ, ब्रन्दा बन में जमना किनारा शीदल निर्मल बहती है धारा जहां पहरे आठोया में राधे राधे गाएंगे राधे राधे गाएंगे शामा शामा घाएंगे मने चलरे बिन्दा बन धामे राधे राधे गाएंगे मने चलरे बिन्दा बन धामे राधे राधे गाएंगे ब्रन्दा बन की दैपर खमा रंग जी में है सोने का खमा राधे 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 गाएंगे मने चलरे बिन्दा बन धामे राधे राधे गाएंगे कुण्य गलन में कुण्य बिहारी कुण्य बिहारी संग राधे का प्यारी कुण्य तेरे बन धाएंगे तेरे बन धाएंगे राधे राधे गाएंगे कुझे मिल जाएंगे कुझे मिल जाएंगे मने चल रे मिलना वने नहां मेरा दिना दिन दाएंगे मने चल रे मिलना वने नहां मेरा दिन दाएंगे बोलिये मिलना वने विहारी लाले कीजे स्री नारद जी ने अनेक प्रकार के प्रयास किये कोई सबलता नहीं मिली स्री नारद जी सनकादिकों को अपनी कथा सुना रहे है मारा ज्यान भेरागे को पुष्ट करने के लिए उपाय खोजता खोजता मैं ब्रिन्दावन धाम से चलते चलते यां बद्री ना धाम तका गया सनकादिकों का अहो नारद धन्योसी पीतस्ते मयनिश्चलाग आप धन्य है नारद वावा परहितसर इस धरम नहीं भाई पर पीडासम नहीं अधमाई ज्यान भेराग से कोई रिष्टेदारी धोरी है सडक के किनारे जा रहे हैं सडक पड़ जा रहे हैं सडक के किनारे वो बैठे हाथ दे के लोग लिया रुक गए और लग पड़े उनी को आनंद दिलाने में नारद बाबा अब आप अकेले नहीं हैं हम आपके साथ हैं और हमारे पास उपाए हैं ज्यान और वेरागे को सुस्त करने का क्या उपाए हैं हमारे गंगा अद्वार समी पेतू तटमानन्द नामकं स्रनुनारद वक्षामो विनम्राय विवेकने ज्यान यज्यम करिश्यामी शकुशास्त्र कतो जुलम भक्ति ज्यान विरागानाम इस्तापनार्थं प्रयत्नताम हम भागवत की कथा सुनाईंगे वो ग्यान वेरागे भक्ति के साथ आपको सुननी होगी माराज ग्यान और वेरागे हैं व्रिंदावन में और आप यहां विराज रहे हैं बद्रीनाथ में आपको चलना पड़ेगा वहां तक, तीन-तीन को यहां तक कैसे लाया जाएगा स्री सनकादिकों ने कहा, आदा हम चलते हैं और आदा तुम उनको ले आओ कहां पर हरिद्वार में आनंद नाम का घाट है गंगाजी के किनारे रिशी मुनी वहां पर तपस्या करते हैं रम्यमेकांद देश अस्तम हेमपद मस्सवर भं वहां पर प्रक्षों की इतनी बड़ी बड़ी डालियां हैं अपने आप बितान बन गया अच्छायां अपने आप हो गई पंडाल लगाने की जरुवत नहीं है गंगाजी की लहरों से सुकोमल बालू बिच गई है गद्दे विचाने की जरुवत नहीं है वहां पर कुश्पों से ऐसी सुगंदी निकलती है बड़ी आनन्द देने वाली वो इस्थान हर्थ परकार से रमनी कहे मन रमन करता है वहां पर महराज मुझे क्या क्या तैयारी करनी है बतलाई है सनकादिकोने का आपको केवल परचार करना है तीनों लोग चोदे भूवन में नारत जी ने बीणा के श्वर छेड दिये श्रीमत भागवत कथा भलानी तिती से प्रारंब हो रही है सभी लोग कथा सुनने के लिए पधारे ब्रगुर्वसिष्टो चवनश्यको उतमो मीदा तिथिर देवल देभरातो कथा सुनने कोई ऐसे वैसे लोग नहीं जा रहे हैं ब्रगुर्वसिष्ट चवन गोटम मेदा तिथि देवल देवरात परश्राम जी विश्वामित्र जी शाकल रिशी मारकंडे रिशी पिपलाद नाम के रिशी जा रहे हैं और कोई अकिला नहीं जा रहा है अपनी पत्री अपने बच्चों को बच्चों के बच्चों को बडे गुरु ने अपने चेले से कहा चेले ने अपने चेले से कहा स्वस्त्री भिरा ये यो रते प्रणये नयुकता नारजी ग्यानवेरा के भक्ति को बंदावन से हरित दुवार ले आए सब लोग दोड़ रहें कहीं ऐसा ना हो हमें जगे नहीं मिले ध्यावन तो प्या ये यो उसरवे फिर्थमम ये चे वैश्नवा दोड़े तो सब लोग पर जो वैश्नव थे वो पहले पहुंच गए उनके वीच में भक्ति को विराजमान किया ग्यानियों के वीच में ग्यान को और बहरागियों के वीच में बहरागे को सनकादिकोने नारजी के कलावा मानदा बोले पहले इनको जजमान बना करके बैठाओ ऐसा ना हो कथा शुरू करा करके ये महारा चलते बने हैं ये वड़े चंचले हैं इनको बिठाओ संकाद एक कथा सुना रहे हैं ओ कथा का महत्तम बतला थे हुए कहने लगे नारज जी अत्ते वनते श्मा भेर महमा शकुशास्त्र जओ यस्य अस्रमन मात्रेन मुक्ती करत लेश्टता स्रीमद भागवत कथा सुनने से हमारी मुक्ती हमारे हाथ में आ जाती है जब चाहेंगे तब हमारी वुक्ती हो जाएगे सदा सेप्या सदा सेप्या स्रीमद भागवती कथा यस्यास्रमन मात्रेणों हरिष्चित्तम समाश्रेण भागवत की कथा सुनने का कभी महुरत नहीं निकलवाना चाहिए माराई फलाने नाम से कथा घरानी है महुरत निकाल दो क्या वो एकी वक्ती सुनेगा क्या कथा कथा में तो कई लोग बैठेंगे ना सब का जन्म समय अलग सब की राशी अलग सब के भाव अलग सदा सेप्या सदा सेप्या भागवत की कता तो हमेशा सुनने चाहिए सिर्दर्द की गोली चाहे ऊपर की मंजल में खाई जाए चाहे नीचे की मंजल में चाहे रवीबार को खाई जाए चाहे गुरुबार को चाहे जून में ली जाए चाहे जुलाई में ली जाए कि हिस्ध्ध है और सिरद्ध की दभाई終 ले रहे हैं तो वो हमको तवी भायदा करेगी जब हम ले रहे हैं नहीं लेंगे तो ऑंसे भायदा करेग III निकलने का मुतर निकलबाते हैым डॉक्टर के आने का नहीं निकल वाते एक्सिजेंट हो जाए तो कोई पंडी जी को फोन नहीं करता पंडी जी बताइए कितने वज़े ले जाएं वह स्पीटल नहीं नहीं जलदी एंबूलेंस वलाओ जल्दी लेके जाना है भागो जोडो ले चलो एक जने का एक्सिजेंट हो गया लेके पहुं ये भगवान की गता दवाई है जव ली जाए तब फायदा करती है ग्रंतो अश्टादश साहस्त्रो द्वादश इसकंद सम्मितो परिक्षित शुक संबादो सनु भागवतम सतत ये अठारे अजार इसलोकों से समन्मित बारे इसकंदों वाला ये सद्गरंत श्री शुकदे वो राजा परिक्षित के संबाद से निर्मित है तावस संसार चक्रिष्मिन भ्रमते ग्यानत अप्पमाल यावत कर्ण कता नास्ती शुक शास्त्र कथाक्षणम कोई व्यक्ति जनम मरन के चक्कर में तभी तक पड़ा हुआ है जब तक उसके कान में भागवत की कथा नहीं जा रही है पुनरप जनमम पुनरप मरनम पुनरप जननी जठरे शैनम भजगोविन्दम मूडमते ये बड़ी मूर्खता है बार बार मर जाना बार बार जनम ले लेना कोई उपाय करना चाहिए जो हमको दुबारा जनम ले करके नहीं आना पड़े एक अंदे व्यक्ति को गोधी में उठा करके एक कमरे में ले गए बाई यहां से अपने आँ बार आ जाओ अन्ना बोला पैदल चला के लाते तो मालम होता दाएं मुड़े के बाएं मुड़े सीड़ी चड़े के सीड़ी उतरे कुछ तो आइडिया होता गोधी में लाके द दीवाल आजाईगी ठकरा जाओगे और जब दीवाल आजाए तो हांत फेड़ते पेड़ते चलना शुरू कर देना हर कमरे में चाट दीवाल होती हैं उने में एक दरवाजा होता और जो बाट और जाना वह भार कर दों अन्दे वक्ती नहीं किया खड़ा हुआ हाथ लगाया चलना शुरू कर दिया चलते चलते जैसी दरवाजा आया कि सिर में खुजली मच गई खुजाने लगा फिर चल दिया फिर आथ लगाया दरवाजा निकल गया अब दीवाल के सारे सारे फिर चल रहा है गोम दे गोम दे फिर दरवा जाया फिर खांसी आ गई खांस ने लगा दरवा जा छोड़ दिया फिर दीवाल के हाथ लगाया फिर चल रहा है जब जब दरवा जा आता है तब तब कोई ना कोई कारण से आत महां से अट जाता है 84 लाख योनियों में ये दर्वाजा है मानव जीवन ये हमें मिला है जनम मरण के चक्कर से बाहर निकलने के लिए क्या करना चाहिए वोले कथा रूपी दीवाल पकड़ लेनी चाहिए भगवान की कथा सुननी चाहिए कभी ना कभी ज्यान का दर्वाजा मिल जाएगा बाहर निकलने के लिए श्री सनकादिकों ने नारज जी से कहा तावत पापानी देहिस्मिन निवसंदी तपोधना यावन नसुयत एसम्यक श्रीमद भागवतम नरई ब्यक्ति का मन तभी तक पापों में लगा हुआ है जब तक कान में भागवत की कथा नहीं जा रही है श्रीमद भागवत की कथा सुनने से करोड़ जन्म के किये गए पापनाश हो जाते है अश्मेग सैस्त्रानी बाजय पहे शतानी चो शुक्रशास्त्र कथा याश्य कलाम नारहंत शोडशीन एक हजार बार अश्मेग यक्य किया जाए अनेक बार बाजय पहे यक्य किया जाए और भी जो यग्य हैं बार-बार किये जाएं फिर भी वो मिलकर के भागवत कथा भागवत क्यान यग्य की बराबरी नहीं कर सकते न गंगा न गया काशी पुश्करम न प्रियाग गम शुक्षास्र कथा याश्य फले न समताम नए कोई वक्ती जीवन में गंगा जीश्ना नहीं कर पाया गया काशी प्रियाग पुश्कर इन तीर्थों में एक बार भी नहीं जा पाया एक बार मन लगा करके भागवत भगवान की कथा स्रमन कर लेता है जीवन भर इंतीतों में रहने का जो पूर्ण है वो एक बार मन लगा करके कथा सुनने से प्राप्त हो जाता है वो लिए भागवत भगवान इजे बेदा दिरवेद माताच पॉर्शम सुक्त मेवच त्रई भागवतम जैव द्वादसाक्षर एवच ओम नमो भगवते बासुदेवाय ये द्वादसाक्षर मंत्र है ये गाहित्री मंत्र है इसमें चौवी सक्षर है पॉर्शूक्त में अठारेश लोक हैं इन समका यदी विस्तार किया जाए भगवान की महमा का विस्तार किया जाए तो श्रीमद भागवत का रूप ले लेती है जीवनमर तुलसी का पोशन करने से जीवनमर कौशिवा करने से जोपुर्ण मिलता है वही मन लगा करके भागवत कथा सुनने से प्राप्त होता है दिनानामनेयमो नास्ति सरवदास्रमनमतम तेने योगने दे धीमन सोतब व्यासा प्रियत्नता भागवत कथा सुनेगा कोई दिन निश्चित नहीं है कभी से भी सुनना चाहिए हमारे पास समय नहीं है क्या किया जाए एक इश्लोक की भी कथा सुन ले जाए आदे इश्लोक की भी सुन ले जाए तो हमारा कल्यान हो जाता है यत्पलम नास्तितफसा नयोगेन समाधेना अनियासेन तस्वर्म सब्ताह समने लभे जीवन भर समाधी लगाने से जीवन भर तपस्या करने से जीवन भर योग करने से जो पुण मिलता है वो साथ दिन स्रीमत भागवत की कथा स्रवन करने से मिल जाता है ये नार्द भावा भगवान सी कृष्ण ने घोष्णा कर दी आज के साथ में दिन द्वार का पूरी जल में डूब जाएगी और मैं अपने इधाम बेकुंठ के लिए चला जाओंगा उनके प्रिय भक्त श्री उद्धव जी आए उद्धव जी ने प्रणाम करके का मराज आपके जाते ही कल्योग आ जाएगा कल्योग के लोगों का कल्यान कैसे होगा भगवान ने का श्रीमत भागवत महापुरान ले आओ जैसे चैतन्य माप्रभू जगनात जी में समाहित हो गए जैसे मीरा भाई द्वार का धीस में समाहित हो गई ऐसे उद्धव जी के देखते देखते सी क्रश्न श्रीमत भागवत में बिराजमान हो गए बोलो भागवत भगवाने इने तीने अम्बान्माई मूर्ति प्रिद्यक्षा वर्तते हरे सेवनास वनात पाठात दर्शनात पापनाशने ये भागवत भगवान की मूर्ति है भगवान का ग्रिंथावत आ रहे है इनका सेवन करना चाहिए दर्शन करना चाहिए पढ़ना चाहिए बोलना चाहिए सुनना चाहिए और इनकी परिक्रमा करनी चाहिए इनके परिक्रमा करने से कल्युक कभी निकट नहीं आता है जैसे श्रीमत भागवत की कथा सुनाई ज्ञान वेरा के जवान हो गए भगवान का कीज़तन करते नाचने लगे शीक्रश्न को विंदहरे मुरारे नाधेत नामाने मुहर्वदंदी भक्ती सुतवत उतर्णो ग्रहित्वा प्रेमे के रूपा सहसा भिरासे वोलोकरश्न का नहीं आलाले कीज़े सुत जी महराज ने कहा ये शोनकरशियों मैं भागवत कथा का एक महत्म और स्रवन कराता हूँ तुंग भद्रा तटे पुरुवम अभूद्पुत्तन मुत्तमम यत्रबल्णा सुधर्मेणा सत्यसत कर्म दत्वरा तुंग भद्रा नदी के किनार एक नगर में का आत्मदेव नाम का ब्रामण रहता था और ब्रामण में जितने गुण होने चाहिए सारे गुण उसमें थे मन को वश्मे रखने वाला आत्मसयमी इंद्रियों को जीतने वाला हमेशा पवित्रता से रहने वाला भगवान का वक्त वेद अध्यन करने वाला सारे गुण थे उस ब्रामण कोई ये गोरा किशी की काया बिलकुल काली है प्रभुलीला तेरी अजब नेराली है ब्रामण देवता जितने सीधे साधे थे उनकी पतनी एकदम उनके अपोजिट एकदम विपरीत थी ब्रामण का नाम है आत्म देव और पतनी का नाम बताया है धुंदली तेरी मेरी उसकी उससे लडाई क्यों होई उसकी उससे बोलचाल क्यों नहीं है उनमें जगडा किस बात पर हुआ ये सारा डाटा जो अपनी खोपड़ी में समाल के रख दिये है ऐसी इस्त्री को धुंदली कहा गया है जिसका मन जगडा कराने में जगडा समालने में और जगडे में ही लगता रहे जो दुनिया बर का धुआ गुटाती है उसका नाम धुंदली कहा है लोक बारतार ताक्रूरा प्रायशो बहु जल्पका शूरा चग्रे कृते शूकरपणा कलह प्रिया दुन्दली के कुण बतलाए शुकदेव जीने मुले किसी का इसान ना मनने वाली कलह करने में आनन्द आता है लोग नहीं लड़ते उनको लड़बा देती है आपास में बहु जल्पका बहुत बोलती है होता है कभी कभी ऐसा पत्नी की रात में आँख खुली अचानक देखा पती देव सोते सोते कुछ बोल रहे है अरे ये तो सोते सोते बोल रहे है दिन निकला समय हुआ आप जान करके डाक्टर के ले गई ले जाके डाक्टर के भगल में बिठा दिया और खुछ सामने बैठी डाक्टर बोला आपका नाम अब अगला बाद में बोले पहले खुद बोल पड़ी पला ने लाल आपकी उमर डाक्टर पुछे आदमी से और घरवाली बोल पड़े इतने साल बीमारी क्या है बोले डाक्टर साब ये रात को सोते सोते बोलते हैं ऐसी दवाई दो जो रात में इनका बोलना बंद हो जाए डाक्टर बोला वेंजी दिन में नहीं बोलने दोगी तो अगला रात में बोलके तो मनकी निकालेगा अगर दिन में ही पूरा मौका बोलने का दे दिया जाए तो ये रात में बोलने की बीमारी अपने आप ठीक हो जाएगी बोलो कृष्ण का नहीं आला हालेगी अलग-अलग प्रकार की दुंदली होती है सारे सुकह हैं ब्रामन के यहां एक ही दुख है के राजा ब्रामन के कोई संतान नहीं है एक दासत जो दुखात करहम देखत्वाव नमगतव एक दिन ब्रामन दुखी हो करके जंगल में चला गया एक सरोवर के किनारे बैठा था आज या तो संतान प्राप्ती का कोई उपाय मिल जाए नहीं तो इसी सरोवर में कूद करके आत्मत्या कर दूँगा द्रिष्ट्वापीत दलंतंतो विप्रोयातस्त दंतिकं मूर्ताद पितत्रईव सन्यासी कष्यदागता उसी समेक संत भगवान वहाँ पर आगे उगनोंने ब्रामन को देख करके पूछा कथम रोधशे विप्रत्वम काते चिंदा बली यसी प्रामन देवता क्यों क्यों परिशान हो रहे हो चेरे पर काई की चिंदा व्यापर ही है विस्तार से वतलाई अपने दुख का कारण महराज मेरे संतान नहीं है मेरा किया हुआ श्राद पित्तिश्वर नहीं लेना चाते इन समका एक ही कारण है के मेरे संतान नहीं है महराज को यूपाए बताईए मेरे संतान हो जाए भूत बरतमान भविश्य जानने वाले इत्रकालग्य संतने उनका भाग्य देख करके बतलाया के साथ जनम तक तेरे बेटा नहीं होगा नहीं होगा गले में जो अंगोच्छा था उसी में गांठ लगा के यह गला घोटने का प्रयास करने लगा संतने का ठहरो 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 यह क्या कर रहे हो मैं मुझे ग्यान नहीं चाहिए मुझे तो संदान चाहिए और यजि 睛 मंहें देपाते हो तो में आत्मत्या कर रहा हूं इसका संगल्व मैं तुम्हारे नाम से छोड़ रहा हूं ये ब्रह्मत्या तुम ही को लगेगी ब्राह्मन परेशान हो गया हमने तो बढ़िया इससे समाचार पूछा संद परेशान हो गये हम तो इससे पूछ रहे हैं क्यों दुखी हो और ये हमें दुखी कर रहा है संदने का ठेरो तुमारे भाकिमनी पर मैं अपने तपसे दे रहा हूं एक फल तोड़कर के मंत्र पढ़कर के कहा लो ये फल ले जाकर के अपनी पत्नी को खिला देना वो गर्भबती हो जाएगी और सुनो सत्यम, सोचम, दया, मोंगनम, आर्जवं, बिनियम तथा एक वर्षदक उसे सत्य बोलना है जादा से यादा मोन रहना है जादा से यादा पवित्ता से रहना है एक समय भोजन करना है बहुत बढ़िया बच्चा होगा बहुत सुन्दर बालक होगा माता के आचरण का प्रभाव गर्व के बालक पर पढ़ता है अभिमन्यों की माँ वहाँ पर बैठी है जहाँ अर्जन को चक्कर विवु में प्रवेश करना सिखाया जा रहा है कथा सुना रहे हैं महाराइज द्रोनाचारिय और बस गर्व में अभिमन्यों सीख रहा है माता सो जाती है बालक सो जाता है चक्कर विवु में गुसना तो जानेगे निकलना नहीं जा पाए प्रेलाद ने भी मा के गर्व में ही भगवान की भक्ती श्रवन कर लीती थी नारज जी प्रेलाद की माता कयादू को नववक्ती बतलाते नवदा भक्ती बतलाते और प्रेलाद अंदर ही ग्यान ले रहे हैं यह हमारे लिए उपदेश है कि यदि हम मौन ले लें कम बोलना शुरू करते यदि हम लोग भी एक समय भोजन करें हम भी वगवान के मंदर का ज़्यादा जाप करें हम लोग भी सदाचार से रहें सत्य बोलें तो हमारा भी जो भविश्य है वो भविश्य रूपी बच्चा बहुत बढ़िया होगा दो चार लोग बात कर रहे थे आपस में हमने अपने यहां भागवत कता कराई हमारी पतनी गर्भवती थी हमारे बड़ा सुन्दर बालक हुआ है हमने उसका नाम कनियां रखा है एकदम कृष्य जैसा लगता है एक जना बोला हमने अपने यहां रामकता कराई हमारी पतनी के जुड़मा बच्चे हुए उनका नाम हमने लबकुष रखा है एक जना दोनों की बात सुनते ही भागने लगा कहां जा रहे हो बोले मेरी पतनी प्रिग्नेंट है और अली बाबा चालीस चोर पड़ रही है उ सारे नियम बतला करके अपने मंदिर चले गए पर पतनी को कहां चैन था अपनी सारी महिला मित्र बुला ली और का आओ आओ मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूं मेरे पती का दिमाग खराब हो गया है फल्खा करके कहता खालो गर्ववती हो जाओगी अगर मैंने भल्खा लिया और मेरा पेट बड़ा हो गया और ऐसे में गाओं में आग लग गई तो तुम सब भग जाओगी मैं कहां भग पाओँगी गर्ववती होने पर घर का काम होता नहीं है घर समालने के लिए ननद और भांजियों को बुलाना पड़ता है वो घर का सामान चुरा चुरा के ले जाती है बड़ी परेशानी होती है किसको घर में बुलाया जाए और किसको घर में ना बुलाया जाए आखिर मैं कहना क्या चाहती हो लालने पालने दुखंपसूता याश्यवर्तते बंद्यावा बिद्वानारी इती चाश्यव में मती बच्चों का लालन पालन करने में बड़ा कश्ट उठाना पड़ता है मेरा मने है या तो सारी महला बिद्वा हो जाएं या बाज हो जाएं सारी महला वहां से उठकर के चली गई इसके पास में बैटने से तो बुद्धी दूश्यद हो जाएगी दुष्ट संग नहीं करना चाहिए सब उठकर के चली गई धुन्दली के एक बेहन है जो धुन्दली से भी जादा खतरनाक है अचानक वो आगई क्या बात है कैसे उदास हो रही है ये फल लाके दिया है वो ले खालो मौन रहो बजन करो सत्य बोलो पवित्ता से रहो ये करो ये करो अरे बड़े कानून बताती है चंता मत करो ये फल गाए को खिला दो गाए के बच्चा हो जाएगा तो हम जान जाएंगे कि फल में ताकत है और तुमारी इच्छा है जैसे रहो मैं गर्भवती हूँ मेरे बच्चा होने बाला है तुम पेट पर पोटली बान करके नाटक करती रहो अब दो महीने हो गए अब चार महीने हो गए अब छे महीने हो गए खूब खाओ पीओ लेकिन पती देव आ जाएं तो मास्क लगा करके बैठ जाओ खूब लड़ो जगड़ो लेकिन पती देव आ जाएं तो माला जोली लेकर करके बैठ जाओ जो जो तुम्हारी इच्छा हो वो वो करो लेकिन जिसने नियम बताया है के वल नियम उसी के सामने लागू करो बाकी प्रसन न रहो मेरे पती रात में आकर के तुम्हें बच्चा दे जाएंगे हैं तुम्हारे पती तुमसे कुछ नहीं कहेंगे वो लिन्नारी जीवन की सार्तक था पती को वस्मे करना ही है मैंने कर लिया है तुम अब कोसिस करो दीरे दीरे नो महीने हो गए एक रातरी में बहन का पती ला करके बच्चा दे गया और बच्चे को गोधी में ले करके पंडिजी के कमरे में महुंच गई दर्वाजा खटगटाया पंडिजी कमरा खोलो मेरे बच्चा हुआ है पंडिजी आँख मसल के देख रहे बच्चा तुमारे हुआ या अलवारी में से उठा के लाई हो जिनके बच्चा होता है वो उठकर के चलकर के आ जाएं ज्यादा मत सोती है ये फलका परणाम है अब एक समस्या आ गई है के मेरे इस्तनों में दूद नहीं है बच्चा खाएगा पिएगा क्या और ये तो बड़ी समस्या है क्या करना चाहिए बोले मेरी बेहन के बच्चा होके मर गया उसके दूद उतर रहा है आप को हो तो अपनी मेहन को पुला लू एक और एक ग्यारे हो गई धुंद लीन अपने बेटे का नाम धुंदकारी रख दिया थोड़े दिनों के बाद गाई के बेटा हुआ जिसके कान गाई जैसे पूरा शरीर मनश्य जैसा उनका नाम गोकरण रख दिया गया गोकरण उपने तो ग्यानी धुंदकारी महां खला इसनान सोच क्रिया ही नो दुरुबक्षी क्रोध बर देता दुष परिक्रे करता चा शबहस्तेन भूजनम इंसका शस्रदारी चा दीना धानाम प्रपीड का दुष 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 एक दिन पिता जी के बास आया, आस साब कुछ मेरे हवाले कर दो, पिता जी समझदार थे, कल आना बेटा, कल सब दे तुमारे, रो रहे हैं आत्मदेव, तभी गो करन जी महरा जा गए, क्यों रो रहे हो पिता जी, आपका एच्छिक पुत्र मैँ हूँ, आपके जो च्छाती ना बेटा हो मैं हूँ मैं एक दिन इसलिए रो रहा था कि मेरे बेटा नहीं है आज मैं इसलिए रो रहा हूँ कि मेरे धुंदकारी जैसा बेटा क्यों है स्री गोकरणदी ने आत्मदेव से कहा देहे श्ते मांसरदरे भिमतीत जत्वं जाया सुता दिशसदा ममता मिमुंच पश्या निशम जगदिदंचन भंग निष्टम वैरागे रागे रसको भवभक्त निष्ठ पिताजी रोने का कारण है मोह यह जो शरीर है इसका नाम है देह क्योंकि इसके रहने में संदे है कोई बैठा बैठा चला जाता है जाना सब को है इसलिए इसका नाम देह है सारे संसार को सपना समझना चाहिए सपना कभी ना कभी तो तूटेगा संसार भी कभी ना कभी छूटेगा धर्मा बजस्ट सदतम्त दिलोक धर्मा सेवस्ट साद पुरुशांज हिकाम तरिश्णाम अन्यश्य दोश गुण चिंदनमाश मुक्त्वा सेवा कथा रस्मा हो नितराम पिवत्वम मेरा मने आप बन में चले जाएं बन में कुटिया बना करके रहें दुनिया की भलाई बुराई से मन अटा करके भगवान का गुणगान करें भगवान की कथा सुनें और भगवान की सेवा करें इनी में आप अपना मन लगा दें स्री आत्मदेव घर छोड़ करके बन में चले गए दुन्दकारी पांच विश्याओं को ले आया उनका पोशन करने के लिए राजा के या चोरी करके बड़ा माल ले करके आया रात्री में खाट पर सो रहा था विश्याओं ने रस्सी से खाट में लपेट करके जल्दी हुई अंगीठी मुह में डाल दी तरफ तरफ करके मर गया गया माता मर गहीं थोड़े दिन बाद आत्मदेम मर गह स्रीको कुरण जी थीर्थियात्रा करते हुए गया में पधा रही और सबका गया श्राद किया लोट करके आई तो घर में प्रेट दिखाई दिया तुम कौन अहम ब्राता तो दियोस में धंदकारी ते नामदा मैं तुमारा भाई धंदकारी हूँ तो दर्तम तु गया पिंडो मया थत्तो विधान था मैंने तो तुमारा गया श्राद किया था फिर तुमारा कल्यान नहीं हुआ वो ले मेरे जैसे पापी जो माता पिता को सताते हो उनका एक नहीं सो बार गया श्राद किया जाए तो भी उनका कल्यान नहीं होता है उपायम अपरम किंचिद मना शुद्धे विचाहरेत कोई और उचा उचा मने अपर अंग्रेजी में भी अपर और संस्क्रित में भी उचे को अपर कहते है कोई और उचा उपाई कीजिए मेरे मुक्ष के लिए बहुत सारे उपाई कीए सबलता नहीं मिले गोकरण जी ने से सूर नारायन से पूछा तुभ्यम नमो जगस्राक्षेन बुरूहि में मुक्त हेतकम आप सारी संसार को उपर से देखते रहते हो बताओ ना दुनिया में कौन सा उपाई है जो दुन्दकारी के लिए किया जाए स्री सूर नारायन ने कहा स्री मद भाग बतान मुक्त ही सबता हम बाचनम करो स्री मद भागवत की कथा इसे सुनाई जाए कल्यान हो जाएगा साथ गांठ के बांश पर प्रेतात्मा को विराजमान कर कथा होने लगी पहले दिन पहली गांठ पटी दूसरे दिन दूसरे और साथ में दिन सारा बांश भट गया और दुन्दकारी को लेने के लिए बिमान आ गया गोकरण जी ने का आप एक बिमान लाएं हैं यहां तो मेरे बहुत सारे लोग कथा सुन रहे थे अत्रईवा महवस्षंदी श्रोतारो ममनिर्मला बिमान लाने वालोंने का तो केवल दुन्दकारी ने सुनी है स्री कोकरण ने कहा मैं दुबारा कथा कहूंगा आप दुबारा आईएगा अब की बार सब ने ध्यान लगा करके कथा सुनी और सब के लिए विमान आया और सब लोग बैठ करके बगवान के धाम को चले गए धन्या भागवत ही बारता प्रेत पीडा विनाशनी ये भागवत की कथा पित्तिश्वनों को मोक्ष परदान करने वाली है वो लो भागवत भगवाने कीजे छटी अध्याई में भागवत सुनने की विधी बतलाने लगे जिस प्रकार बेटी का विवाह करते हैं इसी प्रकार भागवत कथा उस सब करना चाहिए वहां भी मंदब बनता है यहां भी मंदब बनता है वहां भी सबी इस नई जनों को बुलाया जाता है यहां भी बुलाया जाता है वहां भी यह क्यों होता है आत्मा और परमात्मा का मिलन होता है वहां पर साथ बचन दिये जाते हैं और यहां साथ शर्णागती होती है देशे देशे विरक्ता ये वैश्नवा की तनो सुका अपने स्वजनों को बुलाना चाहिए कथा घर में कराई जाए, बन में कराई जाए तीर्थ में कराई जाए, जहां भी कराई जाए कथा कल्यान कारी होती है कथा सुनाने वाला कथा वाचक उसमें नो गुणों होने चाहिए विरक्तो वैश्नवो विप्रो वेद शास्र विशुद्धिक्रत दृष्टांत कुषलो धीरो कथा वाचक बिरक्तो होना चाहिए, किसी चीज में उसकी आसकती ना हो वैश्नव, विश्नु को मानने वाला होना चाहिए ब्रामन होना बहुत जुरूरी है, ब्रामन के लावा किसी से कथा कराते है उसको नुष्ठान के रूप में स्विकार नहीं किया जाएगा ससंग भलें कोई भी कर ले बेदशास्ट पढ़ने वाला, विशुद जगान वाला दृष्टान्द देने में कुशल, धीर, भीर, गंभीर ऐसा कथा वाचक सुनना चाहिए, जिसे अपने धर्म के बारे में पूरी जानकारी हो कथा विगन विनाता या गणनातं पर पूजियेत कथा में किसी प्रकार का विगन आए, इसलिए गणपती, शोड़स मात्र का नवक्रेह, कुल देवी, कुल देविता और ब्रामणों का पूजन करना चाहिए, पित्तिश्वरों का पूजन करना चाहिए श्रीमत भागवत को भगवान मान करके मंदिर से लेकर के आएं दिव्य आसंबर विराजमान करें शोड़शुप चार से पूजन करके आरती उतारनी चाहिए श्रीमत भागवत की चार परकम्मा करनी चाहिए एपरफो धर्म में हमारा मन लगे एक परकम्मा हमें खूब अर्थ की प्राप्ती हो दूसरी परकम्मा हमारी सारी कामना पूर्ण हो तीसरी परकम्मा और हमें मोक्ष मिले ये चौती परकम्मा कथा सुनने वाले को साथ दिन दग ब्रह्मचर्य से रहना चाहिए बोजनम्दो वरमन ने कथा सुनने कारकम्म साथ दिन दग बिना बोजन की ये कथा सुने बिना बोजन की नहीं रह सकते केवल दूद भी करके कथा सुने फिर लिखराए घी भी करके कथा सुने फिर लिखराए केवल फल का खा करके फलाहार करके कथा सुने अंत में लिखा जिसका सरीर जैसे माने भगवान के लिए सात्यक भोजन तुलसी डाल करके भोग लगाओ और उसी को पा करके कथा सुननी चाहिए सत्यम सोचम दया मोनम आर्जबं बिनियम तथा कथा कराने वाले को संकल्ब करना चाहिए साथ दिन तक जूट नहीं बोलेंगे सत्य बोलेंगे सोचम माने पवित्ता से रहेंगे दया की भावना रखेंगे जादा से जादा मोन रहेंगे दर उदर की बातां नहीं करेंगे घर में परवार में कैसे शांती रहे इस बात का प्रयास करते रहेंगे सबसे बिनेता से आज जोड़ करके बात करेंगे साथ दिन तक दर्तिक पर सेन करेंगे भगवान को भोग लगा करके सतोगुणी भोधन करेंगे जहां पर ये भागवत की कथा 88,000 रिश्यों को सुनाई जा रही है वहां पर श्री शुकदे भगवान पधारे बहुत सारे देवता प्रगट होगे कीर्टन होने लगा प्रलादस्तालधारी तरलगतेयाच उद्धवककांसिधारी बीनाधारी सुरशी सुरकुषदेया राग करतार्दनोभूत इंद्रोवाजिन म्रदंगम जय जय शुकरा कीर्टनेते कुमारा यत्रा के भावबत्ता सरसर्चनेया ब्याश बत्रोववूव। प्रलाजी ताली वजाने लगे उद्धवजी मजीरा वजाने लगे नारजी बीना बजा रहे हैं अरजुन रागलाप रहे हैं इंद्र म्रदंग बजा रहे हैं और सुनकादिक जय जय कार कर रहे हैं जय जय राधा रमण हरीवो जय जय राधा रमण हरीवो जय जय राधा रमण हरीवो जे जे आधार मने घरी बोल जे जे आधार मने घरी बोल जे जे आधार मने घरी बोल जे जे राधार मन हरी वोर अक्यन में जरद जोना सा उसकन में जादू जोना सा जोनो रसके भरे है कपूद जे जे नाधार मन हरी वोर जोनो रसके भरे है कपूद जे जे राधार मन हरी वोर जे जे राधारमन, जे जे राधारमन, जे राधारमन, हरी बोल जे जाचे उसकी खिल गन पे, जे जाचे उसकी खिल गन पे, कजरी ली तिरे छीचित बन पे, कजरी खिली खिल गन पे, सुर्जास बिखे विन्मो, जे जे राधारमन, हरी बोल शुल्गा से बिगे है अन्मूल जे जे राधारमन हरी हो शुल्गा से बिगे है अन्मूल जे जे राधारमन हरी हो भागवत की महमा का वर्णन कर रहे थे वहां स्रीशुदेव महाप्रभु आ गए और श्रीशुदेव जी ने कहा दारिद्य दुख जुरदाहितानाम मायाप शाथी परिमर्दतानाम संसार सिंधो परिपाधितानाम छे मायवई भागवतं प्रगर्जती भागवत कथा सुनने से धरिद्यता दूर होती है यदि कोई धन बैभव चाते हैं तो उने एश्वर्य बैभव धन संबत्ती प्राप्त होती है भागवत कथा सुनने से मोह माया से पीछा छूड़ जाता है भागवत कथा सुनने से भहुसागर से पार होकर के हम भगवान के धाम में पहुंच जाते हैं वो लिए भागवत भगवाने की जे श्रीमद भागवत का महत्म गाया गया बड़ा अनंदाया अव अठाशी एहजार रिश्यों ने कहा माराज अव हमें भागवत की कथा सुनाईए बड़ा अनंदारा है आईए थोड़ा सा भागवत के बारे में बेसिक बातें जानले जो और हिंदू को जानकारी होनी चाहिए श्रीमद भागवत के रचेता श्री वेदव्यास भगवान है वेदव्यास जी का जर्म मतुरा में जमना के तटपर क्रश्न गंगा नाम के घाट पर एक टापू पर क्रश्न हुआ था कहलाता है और समझा करके विस्तार से कहना व्यास कहलाता है कि श्रीमन नारायन ने ब्रह्मा जी को जो बेद प्रदान किया वह अकेला वेद था जिसका नाम केवल वेद जो वेद को नहीं मानते उनका नाम जावेद नावेद और वेद को सरल कर दिया चार वेदों के रूप में विवाजन कर दिया सीध वेद अब्याशी ने रिग वेद यजर वेद सामवेद अथरवेद वेदों का विस्तार करने के कारण इनका नाम वेद अब्याश और पूरा नाम सीक्रश्न द्वैपायन वेद अब्याश पड़ा गुरुपुणमा वाले दिन इनका अवतार हुआ था ओलो वेद अब्याश भगवाने गीजे श्रीमद भागवत के नायक सीक्रश्न है रचा है व्याश जी ने अपने बेटे शुकदेव जी को पढ़ाया था जैसे टूशन टीचर पढ़ाता है ऐसे लेकिन साथ दिन की भागवत कथा के रूप में स्रीमद भागवत को गाने वाले स्री शुकदेव जी महाराज है भागवत के प्रवक्ता शुकदेव जी भागवत के नायक स्री क्रश्न भागवत के रचेता श्री वेदव्यास भगवान श्रीमत भागवत महापुरान में बारे इसकंद हैं बारे इसकंदों में 335 सद्धियाए हैं 335 सद्धियाएों में 18,000 इस लोक हैं हमारे गुरदेव श्रीश्री जी वावा महराज कहते थे 18,000 में से कम से कम अठारे सो तो साथ दिन में बूलने चाहिए 10% श्लोक तो उच्चारण होने चाहिए है आजकल कथा का रूप बदल रहा है श्लोकों से दूर और चीजों के पास होती जा रही है कथा पहले इसकंद पहली अध्याए पहले श्लोक में सर्व सामर्तवान सीक्रश्नकनिया को प्रणाम करके स्रीमत भागवत कथा प्रारम की जा रही है जन्माध्यस्ययतोन्वै आदितरत चार्थेशवे यस्वराट तेने ब्रह्म हिदाय आदिकवय मुईहंत्य सूरय ते जो वारि मिर्धाम्यता बिनमयो यत्रत्रिसर गुम्रशा धाम्ना स्वेन सदा निरस्त कुहकं सत्यंपरं धीमः सत्यंपरं धीमः परम सत्यस्री सर्व सामर्थवान भगवान कृष्ण को हमोरा प्रणाम करते हैं आईए जरा कृष्ण के कुछ गुण बतलाए जा रहे हैं पहले इस लोक में जन्माध्यस्यतोन्वै आदितरत इसका आड़त है कि जन्माध्य जिनके कारण होते हैं अनुसूत्र का सूत्र है ओले यस्माध्य यतो यस्माध्भवती जन्माध्यस्यतोन्वै यतरत चार्थेश विग्यस्वराठ जो केवल संकल्ब करते हैं और स्रश्टी की रचना हो जाती है एक बच्चा एक थैले में वहुत सारे खिलोने लेके बैठा है खेलने का मन हुआ खिलोना उसने सारे खला लिये थैला खाली कर लिया और सजा दिया ये घोड़ा ये हाती ये बरात ये दूला ये दुलहन ये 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 बच्चा खेल रहा है सब को अच्छा लग रहा है पर कोई ये नहीं जानता बच्चा कौन से खिलोने से कितनी देर खेलेगा कोई खिलोने से दो मिनिट में मन भर गया अलग पटक दिया कोई से आखीर तक खेल रहा है ये सारा संसार क्रीडा भांडम जगस्थरमम भगवान के खेलने का भंडार है खिलोनों का भंडार है हम और आप सभी खिलोने है कोई 40 साल का ही जला जाता है कोई 80 साल का पैठा रहता है कोई 10 साल का ही जला जाता है कौन से खिलोने को कवा उट कर देंगे वो किवल वही जानते हैं और किसी के हाथ में नहीं है बरत जीने का मरा यतने वड़े विद्वान होकर के गुर्दे बसिष्ट आप कुछ नहीं बता पारे वो नहीं नहीं धान इलाव जीवन मरन जस अप जस भी दे हाथ वो हमारे हाथ में नहीं है चार्थेश विग्या विग्य माने जानकार उनको किसी से कोई जानकारी नहीं करनी वो स्वयम सिद्ध जानकार है सुराट माने स्वयम सिद्ध ज्यानवान स्वयम राट तेति इती सुराट अह उन्हें सब चीज की जानकारी है कोई मारवारी भाषा में भगवान को बुला रहा है कोई तमिल भाषा में बुला रहा है कोई अंग्रेजी में बुला रहा है कोई उर्दू में बुला रहा है कोई ब्रिज भाषा में बुला रहा है क्या उनको सीखना पड़ेगी भाषा नहीं वो स्वयम सिद्ध ज्यानवा नहि語 हो तो पशु पक्षियों की विभासा जानते हैं वग्जेंद्रहाथी की विभासा जानते हैं अ हुआ है देने ब्रह्म हिदाये आधकवये मुयहंतिये सुर्यों आधकवी ब्रहमा को कहा ई अपनी नाभी से कमल कमल मैंसे ब्रहमा को जन्म देटें फिर उसे चतुशलो की वागव सुनाते हैं फिर ब्रह्मा जी को वेद पढ़ाते हैं फिर ब्रह्मा जी को स्रश्टी रचने की सामर्थ प्रदान करते हैं फिर ब्रह्मा जी को अपना जैसा लोग ब्रह्मलोग बना करके देते हैं फिर ब्रह्मा जी की वो चार बुद्धी चा के बालकों के साद् ब्रमा जी को महिद कर लेते हैं ओव अम उन accomplish न को प्रणाम कर रहे हैं के रहे हैं तेज्योबार म म्रदामय ता पिनमयों यत्रत्ति अर्ण कुए अ हो उन्स निकलता है थर्दी में कई भी खदाइगर करो पानी निकलता है खारा निकले मीठा निकले है उसलों नौन रही हैं उनकों को य सद्आ कर सकता कि सांक प्रशा मान जूत मिय्की हो हुँआ और सब्द्रशच माने वह तिसर जोगें विराज मने हैं वह बिना न हातों के जामकर नासेन इस्यस्त The हो भी बिना हातों के सांत तब होए दिखाई नहीं देते दुष्ट दुर्योधन के हैं दुरवासा जी आए चान्दी की ठालीों में दसिजार शिशों को बोजन कराया बहुत बडिया पकवान परोसे गहे बहुत बडिया स्वागत किया प्रार्थना करी प्रसन्द हो गए दुरवासा जी दर्योधन बरदान मांग लो कपटी दर्योधन ने बरदान मांगा मारा जैसे आपने हमारे याँ बोजन किया ऐसे आप हमारे भाई पांडवों के याँ बोजन करने पधारी है दर्योधन जानता था पांडवों पर बोजन की विवस्ता नहीं होगी कि दुरबासाजी कोधी हैं श्राण देदेंगे पांच औप उ पांच ओण डवन के यहां तुपेर में पहुंच गए पांडब बोजन करके चुके थे आत भाध दोके बस चैन से बैठे इधे के दुर्बासाजी आ कए पांडवों ने प्रणाम किया युद्रिश्टिर हमारे साथ दसे जार शिश्षे हैं पास में फलानी न दिये हम इश्णान करने जा रहे हैं लोट करके आएंगे तुमारे यहां भोजन करेंगे तुम तैयारी करो ना पूछना ना बताना वहां तो बोल दिया और चल दिये गुस्सा इतना कि कोई आदमी पूछ भी नहीं सकता कुछ में द्रोपदी के पास एक पात्र था जिसे कहते थे अक्षय पात्र चाहें दस लोग हो चाहें सो लोग हो चाहें दस जार लोग हो पत्तल परोस दी जाए और पात्र लेकर के कल्पना करी जाए कि आज दालवाटी खानी हैं पात्र उल्टा करो सब पत्तलों पर दालवाटी आ जाईए आज छोला वटूरा खाना है कि आज दाल रोटी खानी है जो कल्पना करेंगे वो ही उसमें से निकलेगा एक शर्थ है धोकर के रख दिया तब वो next time डिनर के time पर ही काम आएगा डिनर के time पर दोकर रख दिया अगले दिन lunch time पर काम आएगा बार बार काम पर नहीं लिया जाता द्रोपदी तुम्हारा पात्र का है वो ले वो तो मैं धोकर रखे आई अब दुर्वासाजी को भोजन कैसे कराया जाए एक जने के मिन में आईडिया आया हम छे जने साथ जने हैं पांचो पांडव छटी मिया और साथ मी द्रोपदी साथ में से एक जना मर जाए हमारे यहां सू तक लग जाएंगे फिर दुर्वासाजी हमारे यहां भोजन नहीं करेंगे लकडी बीन-मीन करके लिए आए चिता तैयार कर ली मरने के लिए होड मचिव ही है कुंती जी कहती है मैं बूरी हो गई पहले मैं मर जाओं अर्जुन के ता नहीं में मरूंगा नकुल के मैं सेदेव के मैं बड़ी जोर का आपस में पारवारिक विबाद चल रहा था उसी समय क्रश्न कनियां आगे रथ आया भगवान का रथ आता है तो घंडा जालर भजते हुए आते हैं पांडवों में आनन्द आ गया हर्श हो गया ओहो दुआर का धीस आगे हमारे हमाईती आगे अब सारी समस्या का समालान हो जाएगा क्रश्न कनियां उतरे पांडवों ने प्रणाम किया भगवान उतरते ही वोले बहुत जोर की भूग लग रही है कुछ खाने के लिए लाहो पांडव सकल देख रहे हमने तो सोचा यह कुछ हमारा बचाव करेंगे और आज ये भी आए तो भूके आए कनियां यहां तो बड दोके रखदिया वाले लाओ जरा जैसे बहुती है किनाठे के नीचे कहीं तो कता आती है कि दो चावल लगे रह गए थे कहीं कता आती है कि धनिये की पत्ति लगी रह गई थी और भगवान ने वो पत्ति खाई या चावल खाए तीनों लोगों चौदे भुवन में जितने भी भूके लोग थे उस समय चाहे वो कीडे मकोडे हों चाहे वो जीवजन्तु हों चाहे वो मनुष्य हों अथवा और कोई जितने लोग भूके थे भगवान का पेट भरते ही सब का पेट भर गया बोलो विश्वंभर भगवाने कीजे अब भगवाने का भीम भीया जाओ जाकर के दुर्वासाजी को बुला लाओ भीम बोले अच्छा मैं ही जाओ जो छूटते ही श्राप मिल जाए बोले नहीं जाओ तो सही भीम सेन बड़ी हिमत करके गए नदी के किनारे देखा वहां तो लोग लंबे पड़े हैं अफरा ले रहे हैं पेट पर आत फेर रहे हैं उठा नहीं जा रहा है भीम सेन ने का माराज भोजन करने पधार हो जुर्वासाजी ने का मैं तो यहीं पर इतना वड़िया भोजन मिल गया आपके ही तो कर्मचारी लेके आये थे कितना वड़िया भोजन कर लिया हमने भीम सेन लोट करके आया समाचार सुनाया पांचो पांडब चरणों में किरपड़े हे कनिया धामना स्वेन सदा निरस्त कोहकम सत्यम बरम धीम ही आप बिना हातों के सारे कर्म करने वाले हैं आप परम सत्य हैं हम आपको बारबार प्रणाम करते हैं वो लोग रश्न का नहीं आला लगीजे श्रीमत भागवत के मंगला चरण में दूसरे श्लोग में व्यास जी को प्रणाम किया दर्म प्रोजित कैत्र वोत्र परमो निर्म सराणाम सताम विद्यम वास्तवमत्र वस्तुष्वदम। तापत्रयोन मूलनम। स्रीमद भागवते महा मुनिक्रते किम्बा परे रिश्वरो सद्योहिद अबरुद्रते तक्रतभी सुशुश भेश तक्षणाद। ये जो श्रीमद भागवत है इसमें जो सनातन धर्म का परणन किया गया है ये वही सनातन धर्म है जो भगवान ने अपने हिर्दे से प्रगट किया है ये श्रीमद भागवत मन को निर्मल करने वाली है जो निर्मसर लोग होते हैं न मसरता से बरे हुए उनको ये शुद्द क लौभगवत हिर्दम शिव माने पवित्र शिवदम माने परमपवित्र है ईयाն श्रीमत भागवत के तापपों को जड़ से rozp कर देने वाली है ऐसे भागवत के रचेता वेदब्यास वगवान को कभी भी मनुष्ण नहीं मानना वो भगवान के साक्षाथ अवतार हैं भगवान के कलावतार हैं ओलो वेदब्यास वगवान को पीजे अब भागवत का परचे और शुकदेव जी को प्रणाम निगम कल्पतरो रिगलितं भलं, शुक मुखाद अम्रत द्रब सैयतं, पिवत भाग मतं रसमालयं, मुहर हो रसिका, विभाव काहा। वेदों में एक ब्रक्ष का वरणन है, ये ब्रक्ष स्वर्ग में पाया जाता है, इसका नाम है कल्प ब्रक्ष, कल्प ब्रक्ष की एक विशेष्टा है, पेड़ के नीचे बैठ करके जो कल्प ना करो वही हो जाएगा, मराजा बन जा है, जट से बन जाएगे, भूग लग र सोचने के साथ हो जाएगा कभी-कभी गडबड हो जाती है एक आदमी कल्प ब्रक्ष के नीचे बैठा था एक संत महां से निकले भाई कहां बैठा है पता है नहां पता है ना पेड़ के नीचे बैठा हूँ काई का पेड़ है ये नहीं जानता अरे भाई तुम कल्पब्रक्षि के नीचे बैठे हो यह क्या होता है गोले जो तुम सोचोगे वही हो जाएगा सोचने से ही हो जाता है हैं? गोले हाँ संद चले गए वो सोच रहा है भगवार बिया वाद जंगल यहां तो कोई और है नहीं यहां तो मैं अकेला हूँ अभी तक तो बहुत से पशुबक्षी के बोलने की चिडिया चैचाने की अवाज आ रही थी जैसे उसने सुचा मैं अकेला हूँ अकेला हो गया कोई नहीं वहाँ पर पिंडरो उफ साइलेंट ऐसे घरे जंगल में कहीं ऐसा ना हो कहीं से शेर आ जाए वहाँ तो सोचते ही काम होता है जैसे ही सोचा शेर आ जाए देखा सामने से शेर आ रहा है यहां कोई और तो है नहीं मैं ही अकेला हूँ कहीं ऐसा ना हो यह शेर मुझे ही खा जाए शेर आया और उसे ही खा गया संत मुस्कुराई वो ले देखो ये है बुद्धी की दुर्वलता कल्पब्रक्ष के नीचे बैठकर के भी कुछ अच्छा नहीं कर पाए कल्पब्रक्ष के नीचे बैठकर के कल्पना करते कि कृष्ण करिया के दर्शन हो जाएं तो निश्य ही हो जाते जिस प्रकार कल्पब्रक्ष अपनी छाया में बैठने वालों की सभी कामना पूर्ण करने में सामर्थबान है उसी प्रकार कल्पब्रक्ष पर एक फल उगता है और उस फल का नाम है श्रीमद भागवत महापुरान भागवत कथा में भी जो आकर के बैठते हैं जिनके मन में जो कामना होती है वह कामना निश्य ही पूरी होती है बोलो भागवत भगवाने कीचे कोई किसी कारण से कथा में आता है एक शहर में बहुत ज़्यादा भीड होती थी पहले दो आरती बनाई फिर चार आरती फिर आट आरती हमने का विया अपने अपने घर से भी आरती बना लाया करो एक माता जी इतनी बढ़ी आरती बना करके लाती है इस सब लोग आरती करते हैında बहुत दूर बहुत बड़ा पंडाल था दसजार आत्मी की भीड थी आरती के बाद थाली को गुमाती थी और जब सबस्री थाली पैसों से बर जाती अपने ही धेले में डालके अपने ही घर ले जाती वो लो भागवत भगवान ने की जे भागवत भगवान सबकी कामना पूर्ण करने वाली है लेकिन एक शर्ट है ये कल्प प्रक्ष का फल है जो भागवत दुनिया के फलों से अलग है दुनिया के जितने फल है ना उसमें कहीं में गुठली छोड़नी पड़ती है कहीं छिलका नहीं खाया जाता कहीं तिनका तोड़ना पड़ता है अंगूर में भी तिनका अटाना पड़ता है नीचे का कहीं बीज कहीं कुठली कहीं छिलका कहीं तिनका सब अटाना पड़ता है लेकिन ये फल ऐसा है कि यहां कोई भी इस्ता छोड़ने के लिए नहीं बनाया है इसको तो पूरा का पूरा ग्रेहन करना चाहिए और फल खाये जाते हैं ये फल पिया जाता है पीने की इतनी चीजें वो मुँझे पी जाती है लेकिन ये जो कथाम्रत है न ये कानों से पिया जाता है कान के उपर भगवान ने कि ये प्याला बना दिया है हुड बना दिया है इधर उदर ना फैल जाए सीधा उतर करके इर्दे में ही जाता है निगम कल्बतर और गलितम फलम ये कल्पप्रक्ष का फल है श्रीमत भागवत क्यों जी हमने पूरा फल मुँमें रख लिया और भीतर कड़वा निकल गया खटा निकल गया जिस पल में तोता चोंत लगा देता है न वो पल निश्य ही मीठा हो जाता है इस भागवत पल में स्री शुकदेव जी रूपी ने अपना अधरामरत पूरा सन्योग कर दिया है स्री शुकदेव राधारानी के कुझ के तोता है जिन लीलाओं को उन्होंने साक्षा दर्शन किया उनको वो भागवत में सुना रहे हैं शुकमुखाद अम्रतद्रवसईयतं पिवत भागवतं रसमालयं मुहरहु रसिका भुविभावुका जो भावग लोग होते हैं रसिक लोग होते हैं वो इस कथा को बार बार पीते रहते हैं जाने कहां कहां दूर दूर जा जा करके सुनते हैं महाकाल पता नहीं कहां से चले आई कथा सुनने के लिए, भावग लोगों को कथा सुनने में बहुत आनंद आता है, वो बार बार कथामर्द पीपी करके आनंदित होते रहते हैं, वोलिये भागवत भगवान कीजे, नेमशे निमश अच्छेत्रे रिश्य अश्वन का देया, सत्रम सरगाय लोकाया, सहेष्ट्र सममासता, अठासी हजार रिशी, एक हजार वर्ष तक भगवान की कथा सुनने के लिए, नेमशारन धाम में खटे हुए हैं, वहाँ पर स्री सूत जी महराज बधारे सभी ने प्रणाम करके कहा, तो याखल पुरानानी सेत हासा निचानगा, आख्यातान्यप्य धीतानी दर्मशास्त्रानी अन्यता। आप चलते भरते पुस्तकाले हैं, आपने नियाए व्याकरण मीमान सा जोते शिगड़ेत, यान वेद विदाम सिष्टो भगवान वादरायन, आपने वेद के सारे अंग पड़े हैं, आप ग्यान के वंडार हैं, हमें कथा सुनाईए, ग्यान वेरा के भक्ती और विवेक को देने वाली कथा, माया और मोहो से पीछा छुडाने वाली कथा, कल्युक का प्रभाव नश्ट करने वाली कथा, सार गर्वित कानों को प्रिये लगने वाली कथा, भगवान सीक्रश्न से मिलाने वाली, सीक्रश्न कनिया को हिर्दे में मैं इस्ताबित कर देने वाली कथा सुनाई सिसूत जी ने पहले मैं गुरुदेप को प्रणाम कर लू गुरु बंदना कर लूं फिर मैं तुम्हें कता सुनाओंगा आपके गुरु कौन था मेरे गुरु शुकदेव जी सूत जी के गुरु शुकदेव जी है, स्री सूत जी गुरु बंदना करने लगे, यंप्रप्रजंदमनु पेतम पेत कृत्यम, द्वईपायनु बिरहकातर आजु हाव। पुत्रेट नमेट यातर भूवनेद। स्तम्सर्व भूत हिदयम। मुने माने तो उसमें। गुरु देव को प्रणाम करते के लीला याद आगे गुरु देव की। चार-पांच वर्ष के ही हुए होंगे, घर छोड़ करके चल दिये शुकदेव जी। पिता जी वेदब्यास जी ने देखा बेटा कहां जा रहा है। वो भी रोते रोते पीछे चल दिये अरे बेटा, ओ बेटा, रुक जाओ बेटा, ठेर जाओ बेटा। जईबायनो बिरेह कातर आजुहाव, बिरेह में कातर हो रहे हैं स्री बेदब्यास भगवार। शुकदेव जी ने देखा कि आज रुक गए तो रुक गए। नहीं रुकते हैं तो हमें पाप लगेगा, माता, पिटा, बड़े, भाई, कोई भी अवाज लगाए, तुरंत बोलना चाहिए, हाँ जी बोलिए क्या काम है, लोग अवाज लगा रहे हैं और हम चुपड़ जा रहे हैं, ये भी उनकी अवहिलना है, ये भी उनका अपमान ह और हम रुक जाते हैं तो हम ग्रहस्त में फस जाएंगे, हम रुकेंगे नहीं, लेकिन पिता जी को संतुष्ट करना है नहीं तो पिता जी रोते ही रहेंगे, जो शुकदेव जी खुद कहना चाहते थे, सडके किनारे जो पेड लगे हैं, उनसे कहलवा दिया, ब्यास जी न बेटा केने वाला कोना आगया, ब्रक्षों ने प्रणाम किया, अब यासी जरा हमारी तरफ देखिए, हमारे कितने बेटे होते हैं, हमारे फल और फूल हमारे बेटे हैं, कोई डिन्ना मारता है, कोई इंट मारता है, कोई लकणी मारता है, कोई चड़कर के तोड़कर के ले आप एक बच्चे के लिए रो रहेंगे आपको शोभा नहीं दे रहा है। ब्रक्षों के माध्यम से अपना सिद्धान्त कहलवा दिया। नारायन नर नारायन देवी सरस्वती ब्यास जी कुल देवता कुल देवी को प्रणाम करके ही कथा सुननी चाहिए। 88,000 रिश्यों को स्री सूत जी महराज कथा सुनाने लगे। 88,000 रिश्यों ने पहला प्रशन किया। सर्व सामर्थवान कौन है। बासदेव परावेदा बासदेव परामखा बासदेव परायोगा बासदेव पराक्रिया। सर्व सामर्थवान भगवान बासदेव है। जितने यक्य किये जाते हैं वो उनको ही समर्पित होते हैं। जो भी योग कर रहा है उसके ध्यान में वही आ रहे हैं। समादी का अंतिम लक्ष वही परासदेव हैं। जितने भी शुपकर्म हैं वो उनके लिए समर्पित हैं। भगवान का सरूप कैसा है। अगर भगवान सामने प्रकट हो जाएं तो हम पहचानेंगे कैसे कि यही भगवान है। स्री सूत जी ने कहा हे शोनगरिशियों भगवान चोवीश रूप में अवतार समय समय पर लेते हैं। भगवान संतों का वक्तों का कल्यान करने के लिए दुष्टों का दमन करने के लिए धर्म की स्तापना करने के लिए समय समय पर अवतार लेते हैं। बताईए महराज भगवान के कितने अवतार हैं। आप लोग बहुत बढ़िया कथा सुन रहे हैं। मेरा निवेदन है कि 24 अवतार बतलाए जा रहे हैं। थोड़ा ध्यान से सुनेंगे। और कथा के बाद जब आप चाय पानी करें आपस में मिलें। तब एक दूसे से पूछना आजी। आपको कितने याद हुए। 24 में से कितने याद हुए। हमारे यूपी में 24 में से 8-33 परसेंट पर आदमी पास हो जाता है। 50% पर 2 दिवीजन। 50 से जादा 1 दिवीजन। 50 से जादा 1 दिवीजन। टेशन मिलती हैं मैं एक छूट और दे रहा हूं जरूर नहीं के पहले पहला फिर दूसरा पिर तीसा नहीं पहले आठ माँ याद हो जाए फिर वारे मां फिर चोथे मां फिर तेईस मां ऐसे भी उट पटांग याद हो जाएं तो भी कोशिश करिए कि हम लोगों को हिंदुओ में को कम सोकंle अपने छौवीश अवतारों के बारे में थो जानकारिये हूं ह remembrance जाएं वप्रतनम देवं को मारमlarम्सर्गमास्टित हुटित ए चचार हे-दुष्चर औरह स्वर्म्म ब्रह्म्मचर्यम खंडित्म ब्रमाके चारों मातों से सनक, सनंदन्न, सनातन, सन उनत क उमार पहला अवतार हुआ जिनको सनकादिक नाम दिया गया बोलो सनकादिक भगवाने की जें सनकादिक का सिद्धानते तपस्या करनी चाहिए कथा सुनना भी तपस्या है चार गंडे तक एक जगए बैठना है एदराबाद के लोगों ने अयुद्या जाकर के कथा कराई कराटे और बड़ी जोर से लेती थी यहां तक सुनाई देते हैं कई बार अमने का जरा भुआ जी को जगादो भुआ जी को जगादो दूसरे जिन खड़े हो करके वोली वोली नीचे बैठ करके कथा सुनो तुम्हें जब मालूम पड़े कथा कहना बहुत सदल है नीचे ब तपस्या से नहीं घबनाना चाहिए कि जरा लाइट चली गई परिशान हो गए जरा सा गर्मी लग गई परिशान हो गए वोजन में तोड़ा देर हो गई आयाय करने लगे थोड़ी सी आविवस्ता होते ही हम अपने चेरे को बिगाड लेते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए तपस्या करनी चाहिए कभी-कभी गड़बड हो जाती है एक जने की धरम पतनी का नाम तपस्या था उसका आगया जनम देन ननकाज केक लिया न अगला ओफिस से ओफिस जा रहा था तो सलक से ही कह दिया केक वाले से जरा लिख देना हैपी बर्डे तपस्या अब उसको डंग से सुनाई नहीं दिया उसने लिख दिया हैपी बर्डे समस्या अब जब केक आया सामने आगे क्या हुआ होगा आप लोग अंदाजा लगा लें वो लोग करश्ण का नहीं आला लें किजिए समस्या नहीं समझे तपश्या समझे तपश्या करनी है हैं सबी के लिए दुदियम्दू भवायास्य रसातल गताम महीम फिरन्याक्ष नामका हख्ष स्जब प्रतवी को रसातल में ले गया तब दुसरा आवतार वगवान ने बाराह रूप में लिया हिरण्याक्ष को मारा प्रत्वी को अपनी तुंड पर धारण करके सुरक्षितला करके रखा वोलो बाराह वगवान की जै कभी किसी से ग्रणा नहीं करनी चाहिए कभी-कभी बाराह भी काम आजाता है सुगर भी काम आजाता है तीसरा अवतार शी नारत जी का अवतार है हर समय वगवान का कीज़तन करते रहना चाहिए जैसे फिनिट करने से मच्छर भाग जाते है न ऐसा वगवान का कीज़तन करने से परेशानिया भाग जाती है अठारे अक्षोनी सेना खड़ी है अरजुन के सामने मैं नहीं लड़ पाऊंगा मेरे आत्पाऊं काँप रहे हैं मैं अपने वालों को कैसे मारूंगा मेरा रत बापस ले चलो मैं गांडीव नहीं उठा पा रहा हूं भगवान ने गीता सुनाना प्रारम किया और जब पूरी गीता सुना दी ऐसा नहीं कि अठारे अक्षोनी सेना में से कुछ कमल हो गए लोग कुछ वापस चले गए कि अरजुन हम नहीं लड़ेंगे नहीं सेना तो उतनी है लेकिन गीता सुनने से अर्जुन में उन अठारे अक्षोनी सेना से लड़ने की सामर्थ आ गई इसी प्रकार वगवान का कीतन करते रहना चाहिए वगवान का कीतन करने से दुनिया से लड़ने की सेहन करने की सामर्थ आ जाती है चोथा अवतार है नर नारायन नारायन कथा सुनाते रहते हैं और नर सुनते रहते हैं ये नर नारायन गोरे काले पीले नीले भूरे छोटे बड़े कैसे हैं हमने तो देखा नहीं हाँ कल्पना करनी हो तो नर के रूप में अर्जुन और नाराण के रूप में क्रश्न को प्रणाम कर लेना चाहिए बोलो नर नाराण भगवान की जे इनका सिद्धान्त है कथा कहनी भी चाहिए और सुननी भी चाहिए आप लोग जो कथा सुन रहे हैं साड़े तीन गंटे चार गंटे अपने और जानकारों को सुनाना चाहिए आदा घंटे ही सुना ओपर सुनाना चाहिए पंचमा कपिलो नाम सिद्धेश काल विपलुतम पांचमा अवतार कपिल्ले भगवान का हुआ जो बड़े ज्यानी है और ज्यान का सुदपयोग समाज सुधार में करते हैं हमें भी अपना ज्यान का सुदपयोग समाज सिवा में समाज सुधार में करना चाहिए माता देव भूती को सांकशा स्वन कराने वाले श्री कपिल भगवान ही है चटा अवतार अत्री रिशी अंस्विया जी के यहां भगवान का दत्ता त्रे अवतार हुआ ग्यान ग्रेण करना चाहिए बर ग्यान ग्रेण करके अभिमान ना आ जाए मैं M.B.S. डाक्टर हूँ मैं नीचे बैठके कता नहीं सुनूंगा न बड़े से बड़ा पदप्राप्त करके भी सरलता रहनी चाहिए जीवन में सहजा वस्ता रहनी चाहिए सहज रहना चाहिए शरल रहना चाहिए ना सहज में मात्रा ना सरल में मात्रा हमारे अंदर भी अभिमान की मात्रा बिल्कुल नहीं होनी चाहिए साथमा अवतार यग्य अवतार वोलो यग्य नाराण भगवान की यग्य माने संकल्ब कोई ना कोई यग्य करते रहना चाहिए खाली नहीं बैठना चाहिए कर्मने वादिकार रस्ते माफले शुकदाचना कर्म करने वाले को भगवान पसंद करते हैं निठले बैठे को नहीं करते हैं है आठमा अवतार रिशवदेव अवतार रिशवदेव जैनियों के भी भगवान है और अमारे भी भगवान हैं इंसासे दूर इंद्रियों का निग्र है सत्य का साथ तपस्या के मार्ग पर चलना यहीं का सिद्धांत है नववं पार्थिवं बपुनोमा अवतार अप्रत्व भगवान राजा बनकर के प्रगट हुए धर्म की इसोपना कड़ी राज में कह दिया सनातन धर्म का पालन होना चाहिए. हर व्यक्ति अपने घर का राजा है. हर व्यक्ति को अपने घर में कह देना चाहिए भाई हनमान जालीसा तो करना पढ़ेगा. नास्ता नहीं मिलेगा सबेरे साम को सब लोग घर वाले बैठिकェ कीर्टन करेंगे नहीं तो सामका बोजर नहीं करने दिया जाएगा ऐसे शाशन करके अच्छी बातें करनी चाहिए घर में बच्चों को आदर डालनी चाहिए कि मिटा हनमान जाली सा करो एक माला करो थोड़ी दिर कीतन करो देरे देरे आचरण में आएगा जब पहले डालेंगे तो ही आएगा दस्मा अवतार मस्य अवतार मस्य रूप धारण करके समुद्र की गहराई में गए शंखासर को मारा वेद लिये साद्रेव राजा को दर्शन दिया सब तरिशियों को वेद दे करके धर्म की स्थापना करी गहराई में जाना मने अरवात को पूरी जानना चाहिए लिटिल नौनेज इज डेंजरस अल्प ग्यान खतरनाक होता है पूरा ग्यान लेना चाहिए ये श्री मस्य अवतार की सिक्षा है ग्यारे मा अवतार कच्छब अवतार कच्छुआ बन करके मंदरा चल परवत के नीचे लगे तब जा करके समत्रवंधन पूर्ण हो पाया तवी अम्रत तवी विश्व तवी चंद्रमा तवी रंभा सबको सब चीज मिली एक अच्छब भगवान को कुछ नहीं दिया गया धन्यवाद की नहीं दिया गया है अवतार के बाद समाज सेवा कच्छब भगवान की तरह करनी चाहिए ना मंच चाहिए ना माला चाहिए ना माईक चाहिए ना किसी का धन्यवाद चाहिए फिर भी हम समाज सेवा करेंगे निश्काम भाग से सेवा करना ये कच्छब भगवान का सिद्धानत है 11 मा अवतार कच्छब भगवान 12 मा अवतार धन्वंतरी अवतार देवता दानवों के बीच में अम्रत लेकर के प्रगट हुए दन्मंतरी भगवान दुनिया की दवाई भगवान के पास में ही है भगवान को कोभी अकेले मत छोड़ना मतलब भगवान से दूर मत हो जाना भगवान नाराज हो जाएं तो डाक्टर के पास भेज़ देते हैं और डाक्टर नाराज हो जाएं तो भगवान के पास भेज़ देता है भगवान से हमेशा निकटता बनाई रखना तेरे मावतार है मोहनी अवतार किसको अमरत पिलाना किसको नहीं पिलाना राक्षस भी हैं देवता भी हैं राम जरों का बैठिके सब का मुझरा ले जैसी जाकी चाकरी तेसोता कूदे भगवान अपने करपा पात्रों पर करपा जरूर करते हैं चोदे मा अवतार है नर्सिंग अवतार प्रबल विश्वास है कि भगवान कणकण में विराजमान है तो वो खमा भाड़ करके प्रगट हो जाते हैं और अपने भक्त की रक्षा करते हैं विश्वास प्रबल होना चाहिए पंद्रेमा अवतार बामन अवतार बामन का काम दान लेना और दान देना राजावली से लिया सब को बांड दिया अपने पास एक कमरा भी नहीं रखा वो संस्ता और वो व्यक्ति अमेशा पूजनिये हैं जो दान ले करके दान का सदवयोग समाज स्रीवा में करता है पोज सद्गुर्देव श्रीशी जी वाबा महराज ने अपने जीवन में डेड़ हजार भागवत कताएं करी जिनमें दो सो एक स्वाट भागवत थी जिनमें एक स्वाट ब्रामनों ने पाराण किया ज्यारे वार एक हजार आठ भागवत करी एक हजार भागवनों ने बैठ करके पाराण किया और इन देड़ हजार कताओं से जो भी धना आया उससे बारे आश्क्रम बद्री केदार, गंगोत्री, जमनोत्री कुरुक्षेत्र राजिस्तान में यहां पर जांपांचों पांडव गलने गए हैं लोहारगल, शुक्ताल, नेमशारण, ओमकारेश्वर बना-बना करके वहीं की संस्ताओं को दान दे दिया छे विद्याले, विद्यावार्दी को दे दिये एक अस्पताल समाज के लिए दे दिया अनेए जगे भगवान के लीलाश्तनों का जिनो धार कर दिया अपने पास कुछ नहीं रखा दान लेना भी चाहिए पर दान देना भी चाहिए संगरह नहीं करना चाहिए सोलेमा अवतार, परुश्राम अवतार धर्म की रक्षा के लिए कठोर होना बहुत जरूरी है हाथ में बरसा रहेगा तभी धर्म की रक्षा होऊ पाएगी जब हम अपना अस्टित अपना बल का प्रदशन करना बंद कर देंगे हम अपने धर्म की रक्षा नहीं कर पाएंगे हमें बलवान होना बहुत ज्यादा ज़रूरी है सत्रमा अवतार ब्यास अवतार धर्म की रक्षा के लिए धर्मगरंथों का होना जरूरी है और धर्मगरंथों की रचना करने के लिए भगवान स्वयम वेदव्यास बन करके पथा रहे है धर्मगरंथों का सम्मान करना चाहिए हर घर में धर्मगरंथ सजा के रखने चाहिए हर गर में गीता जी भागवत जी रामार जी जरूर होनी चाहिए पढ़ना चाहिए उनको समय समय पर अठारे मावतार मर्यादा पुशुत्तम भगवान श्री राम श्रीमद भागवत मरना सिकाती है और रामार जीना सिकाती है किसके साथ कैसे जीना चाहिए गीता चलना सिकाती है कैसे आगे बढ़ना चाहिए एराइज एन एवोक 19 मा अवतार बल राम अपने बल का सत्पयो राम के संकल्प में करना चाहिए 20 मा अवतार आनंद कंद शीक्रश्ण चंद हमेशा मस्कुराते रहना चाहिए एक संभी पह मत्रामें रहें रहें अद्वार का मैं चाहें कारागार में जनम हो रहा है करिवागना पड़ रहा है चाहें रोज यग राक्षस भेजा-जाया रहा है चाहें पूत नातार कितने राक्षास नहीं आए कृष्णा अवतार में उनका कभी मुश्कुराता हुआ अचरा मिलेगा कभी उतास नहीं दिखेंगे हर इस्टिटी में मुश्कुराते रहना चाहिए एवर इस्माइलिंग और मुश्कुराने की जुम्मिदारी घर में जो सबसे बड़ा है ना उसकी सबसे ज़्यादा है घर में दादी जी थोड़ा सा मुँ बना के बैठ जाएं तो बच्चे परेशान हो जाते हैं आज दादी पता नहीं क्यों रोटियों या क्या हो गया नौकर चाकर भी हसने से पहले ड़ते हैं पता नहीं दादी जी बढ़ग नहीं जाएं कहीं क्यों हसरे हो घर में जो बड़ा है वो प्रसंद चितने हैं मुश्कुरा रहा है तो नीचे के सब लोग अपने आप हसते खेलते मुड़कते रहेंगे वो ले बहुत बड़िया माहौल है घर का सब लोग मुश्कुराते ही रहते हैं और मेरा तो सिद्धानत है कि दुस्मन के सामने जादा मुश्कुराना चाहिए है जो वो सोचे वाई यतने तकलीप में भी हसरा है इसका मुद्दा ठाकुर जी की विशेश करपा है इसके के लिए नारत Jji की तरह है भगवान ने हयकोरीव रूब धारन किया के ऊड़िष मावतार बुद्ध अवतार है जो फू kicking-बिद्ध का सद पयोग Positive करते हैं वो यह बुद्ध और मुद्धी का दुरपयोग करते हैं वो बुद्ध है 24 मा अवतार भविष्व में होगा कलकी अवतार जिने हमारे कलकी चिंता है इसलिए उनका नाम कलकी है श्री सूत जी ने कहा केवल 26 अवतार नहीं है वगवान के अवतारा हिसंगेया हरे सत्व निधिजजा यथा विदाशन कुल्या सरस्ष्योश है इस्त्रशो जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत दीखी तिने तैसी संद तुकार आम ती से आत्रा कर रहे थे तीन इंट लगा करके चूला बनाया रोटी सेकी सेक्षेक के रखते जा रहे चार रोटी हो जाएंगे तभी मैं खटा घी लगा के चुपड के भगवान को भोग लगाऊंगा एक कुत्ता आया और एकी रोटी उठा करके भागने लगा संद तुकार आम को उस कुत्ते में भी भगवान के दर्शन हो रहे हैं अरे महाराज मैं तो चार भोग लगा रहा था आप एकी लेके भाग रहे हो अरे डाड में अड़ जाएगी थोड़ा घी लगवालो गेकी कटोरी लेकर के भागे कुत्ता सोच रहा है यह मुझे मारने या पकड़ने आ रहा है कुत्ता और देज भाग रहा है संदो और देज भाग रहे हैं संद को कुत्ता कुत्ता नहीं लग रहा है कुत्ते में भगवान के दर्शन हो रहे हैं आखिर में कुत्ते मेंसे भगवान को प्रगट होना पड़ा उलो भक्त वस्सल भगवाने कीजे। 88,000 शोनक रिश्यों ने कहा कोई ऐसा गृंत है जिसमें 24 अवतारों की कता हो। पुले हांजी है इदम भागवतम नाम पुरानम ब्रह्म सम्मितम उत्तम श्लोक चरित चकार भगवान रशीर। ये श्रीमद भागवतमें ही सभी अवतारों की कता है। महराज भागवत की कता जरूर सुनेंगे। पहले हमारे मन में तीन प्रशने हैं उनका उत्तर दीजिए। पहला प्रशन सूत सूत महाभाग बदनो बदताम्मर कताम भागवत इंपुर्णियाम यदाह भगवान शुकर। भ्यास जी को भागवत रतने की प्रेणां किस ने दी। आप लोग भी यहां कथा सुनने हैं तो कहीं से तो प्रेणा मिली होगी कि कथा कराई दाए बियास जी को भागवत रचने की प्रेणा किसने दी यह हमारा पहला प्रश्ण है और दूसरा प्रश्ण तस्य बत्रो महायोगी समड़क निर्वकल्पक एकांत मत रन्नित्रो गूडो मूड इवेयते जो शुकदेव जी बचपन में घर छोड़ करके निराकार की उपासना करने चले गए उन्होंने साकार क्रश्ण की कथा भागवत कथा को कैसे अपनाया क्यूं पढ़ा ये करपा करके बतलाईए हमारा तीसरा प्रश्ण सवसम्राट कस्यवाहे तो पांडूना मान बल्धना प्रायोप विष्टो गंगायाम अनाधित्याधिराट्स्रियम किसी से को कथा में चलो बोले दुकान जाना है घर में कोई नहीं है घर समालना है एक दुकान एक मकान बाले कथा में नहीं जा पाते ये तो चक्रवर्ती राजा था ये कैसे सब छोड़ छाड़ के आ गया जरूर सुनाएंगे एक एक करके एक प्रश्ण का समाधान करते हैं दुआ परे समनों प्राप्ते तृती ये युग पर ये जात पर आशरा द्योगी वासब्याम कल याहरे दुआ पर युग जा रहा है कल युग आ रहा है ब्यास जी अपने आश्रम के बाहर बैठे हैं पता नहीं कौन से चिंतन में लगे हुए हैं उसी समय हरुन गाते स्री नवाच जी महरा जागे द्यास जी ननको प्रणाम किया नैवास जी ने ब्यास जी से प्रश्ण किया पाराशर्य महाभाग भवत कश्चद आत्मना परितश्चद शारीर आत्मा मान से एववाद ए परासर पुत्र कैसे उदास मैठे हो कोई अपने जीवन में चार लाइन की कविता लिख लेता है दुनिया कोई बताता है मैंने लिखी मैंने बनाई कोई दस पेज की किताब बना ले चप्बा चप्बा के बांडता है बड़ा खुश होता है सारी डिगरियां चप्बा देता है लोगों में परचार करता है ये किताब मैंने लिखी है सत्रे पुरान सारे उपनिशद महाभारत चार वेद आध्यात मरामाइन कितने ग्रंथ रचे हैं फिर भी आप उदास बेटे हो क्या कारण है आपकी उदासी का तुम पर यटन्नर के इवत्र लोकी मंतस्यरोवाय और वाहात्म साक्षी परावरे ब्रह्मन धर्मतो प्रतई इसनातस्यमे न्यून मलं विचक्ष्व नारज जी हमारी बात बात में करना पहले अपनी बताओ आप पूरे तीनों लोकों में घुमते ही रहते हो आपको कभी उदासी ठकान कभी विश्राम पाने की इच्छा नहीं होती कोई बजार जाके आए और फिर काम बता अरे हमारे बसके नहीं हवी तो आए फिर काम बता रहे हो और नारज बाबा तो घुमते ही रहते हैं एक जगे टिकते ही नहीं है फिर भी आपके चेरे पर प्रसनता कैसे रहती है स्री नारज जी मुश्कुराए और कहा नवई जनो जातु कथंचना प्रजे मुकुंद से भ्यानिवे जंग संक्सतिम इस्मरन मुकुंदा इस्मरन मुकुंदरांद युपगूह नम्पुनर बेहात में छेन रसक रहू यता मैं भगवान के गुणगान गाता रहता हूं इसलिए मेरे चेरे पर प्रसनता रहती है नारज जी जवाब बहुत बढ़िया है लेकिन हमारा अगला प्रशने है कि भगवान के गुणगान गाने में मन कैसे लगे मन भी तो लगना चाहिए यह जानने के लिए आपको मेरे पिशले तीन जनम की कफा सुनने ही पड़े कैई सुनाई ये माराई अहं पुरादि भवे भवममने दास्या सुकस्या स्चन वेद बादिनाम निरूपितो बालके वहियोगिनाम आज के पिछले तीसे जनम में मैं एक ब्राह्मन का बेटा जनम देने के बाद पिता जी पर लोग पधार गए मेरी मा और मैं एक संद के आश्रम में रहा करते थे वहीं पर हमारे लिए भोजन कपड़ा रहने को जगे मिल जाती थी उस आश्रम में कीतन होता था साम को डोलक मजीरा बाजा जहांज मिर्दंग मैं भी जाकर के कभी-कभी उस ससंग में पीछे बैठ जाता था मेरी माँ को बिलकुल पसंद नहीं था कि में बजन की तल में लगू मेरी माँ आ करके उठाके ले जाते हैं एक ही तो बेटा है वो भी मोडा भाबा जी बनेगा चलो चलो उठो तो हमाई साथ चलो उठा के लिए जाए ब्यास जी एक बार बहुत जोर की भूग लग रही हमने का मां भूग लग रही है कुछ खाने को दे दो बेटा भी तो वगवान का भोग आया है फिर संत लोग भोजन करेंगे बनारा होगा इनके बाद में हमें और तुम्हें खाने को मिल पाएगा संत लोग भोजन करके उठें हम जूटी पत्तल उठाने के लिए गए किसी संत ने पूरा का पूरा लड़ू छोड़ दिया हमने देखा कहीं कोई देख तो नहीं रहा है बड़िया मोका है और लड़ू हमने जट से अपने मुँ में डाल लिया खाई थी जूटन भूग मिटाने के लिए पर हमारे जनम जनम के पाप मिट गए अब तो भगवान के भजन में और ज़्यादा मन द्रणता से लगने लगा हमारी माँ आई और पकड़ के हमें उठा के ले जाने लेगी चल मरे बाबा जी बनेगा अरे मैं बहु लाओंगी पोता पोती होंगे और खोव आनंद आएगा मैं भगवान से प्रारतना करने लगा यह भगवान हमारी मा मर जाए तो अच्छा है नारजी एक मा और वो भी मर जाए वो ले जो भजन नहीं करने दे वो मर जाए तो बड़िया नाता एक राम जी से दूजा नाता तोड़ दे आशा एक राम जी से दूजी आशा छोड़ दे जाके प्रियन राम बेदे ही तजी एता एक कोट बेरी समय अध्य पिपरम सने ही श्रीमद भल्लवाचार महाप्रभू के और सीगुसाई जी विठलना जी के शिष्ट्य चार-चार मिलाकर के अश्ट सखा हैं वगवान के उनमें एक है कुम्बंदास जिनके साथ बच्चे थे लेकिन कोई उनसे पूश्टा के तुम्हारे कितने बच्चे हैं वोले मेरे डेड़ बेटा है एक बेटा आर समय ठाकुड़ी की सेवा में रहता है और एक बेटा समेरे कहिया चेराने जाता है और साम को जंगल से कहिया बापस लाके ठाकुड़ी की फिर भगवान से मतलब ही नहीं रखता वो आदे समय सिवा में रहता है इसलिए वो आदा बेटा है जो भगवान को प्रेम करते हैं उनसे ही प्रेम करना चाहिए और जो भगवान के अस्ठित को नहीं मानते हमें उनके अस्थित्व से कोई लिना दिना नहीं रखना चाहिए एकदा निर्गताम के हाथ दुईहंतिम निशगाम पथे सरपोद सस्पदास प्रिष्टो कृपणाम कालनो दिता एक दिन मेरी मां सबेरे जल्दी गाय का दूद निकालने को उसाला गई जस्थी समझ करके सांप को छू लिया सांप ने डस लिया मां मर गई आप रोए बिल्कुल नहीं रोए जल्दी बुला के जल्दी संस्कार कराया अब हम मुक्तो हो गए हमारा कोई नहीं नीचे धरती उपर आकास कोई रोकने टोकने खटकने वाला नहीं हम नारायन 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 बजन किया करते थे बजन करते करते हम मर गए अगला जनम एक संत के यां हुआ ग्रेश्ट संत थे वहां भी हमारा नाम नाराद रखा गया वहां भी अर्समें हम नारायन नारायन बजन करते रहते एक दिन ऐसा लगा हमारे अंदर कोई शक्ती है हमने का प्रित्यक्ष दर्शन दो आकाश बाणी हुई वोले अभी थोड़ी इसी तपस्या में कमी है हम मर गए ये हमारा तीसरा जनम है जो हम ब्रह्मा के बेटा बन करके पैदा हुए ब्रह्मा जी ने का बेटा स्रश्टी रचो हमने मना कर दिया हम स्रश्टी नहीं रचेंगे हम तो भगवान का कीर्टन करेंगे हमारे स्नरले से नाराण प्रसंद हो गए भगवान नाराण ने प्रगट हो करके हमको एक गिफ्ट दिया देवजत्ताम इमाम वीणाम सर्व्रम विभूशिताम मूर्चियत्वाहरिकदाम गायम आनश्चराम में हम भगवान ने हमको जो भीना दिये हैं ना इस पर हम निरंदर भगवान के गुणगान गाते रहते हैं स्री राधा स्री क्रश्न एक ही हैं दोनों में से किसी को गाव कोई भी प्रसन हो जाता है राधे राधे जपो चले आएंगे बियारी राधा राधा जबो तो श्री कृष्ण अपने आप प्रसन हो जाते हैं आईए एक प्रार्थना सभी लोग श्रवन करें और सभी लोग भोलने का प्रयास भी करें नारजी के माध्यम से मेरी बिनती यही है राधा राने क्रिपा बर साए रखे ना मेरी बिनती यही है राधा राने क्रिपा बर साए रखे ना मुझे तेरा ही साहरा शावा प्यारी मुझे तेरा ही साहरा महरा ने मुझे तेरा ही साहरा महरा ने क्रिपा बर साए रखे ना मेरी बिनती यही है राधा राने क्रिपा बर साए रखे ना छोड़ दुनिया के जुटे ना ते सारे कि शोरी तेरे दर पे आ गया छोड़ दुनिया के जुटे ना ते सारे कि शोरी तेरे दर पे आ गया मैंने तुम्हे को पोकारा ब्रजे रानी मैंने तुम्हे को पोकारा शामा प्यारी मुझे तेरा ही साहरा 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 शामा प्यारी तेरे नाम के रंग में रंग के मैं डोलू ब्रज गली अन्द में कहें भरते हैं शामा प्यारी कहें भरते हैं राधारानी कहें भरते हैं राधारानी नावर बसाए रखना शेपावर साए रखना मुझे तेरा ही साहरा शामा प्यारी मुझे तेरा ही साहरा शामा प्यारी शेपावर साहरा शामा प्यारी मुझे रखना शेपावर शाहरा शेपावर साहरा शामा शेपावर साहरा शामा प्यारी इस लिए हमेशा प्रसंद रहता हूं नारद जी और नाराण का क्या संबंद है आपस में नारद जी के पिता बर्मा जी और बर्मा जी के पिता नाराएन तो नारण ओर नारा Barnes का क्या शंबंच हो गया दादा ओपोते का कि भगवान नाराएं ने प्रत्रतन ओकर के नारण झी को वीना प्रदान करी फजिस पर नाराएं नारान गाते हैं बाप बेटे आपस में कम बात करते हैं पर दादा पोते बहुत जादा धोस्त हो जाते हैं इसने बड़े प्र Patchy हो जाते हैं हर दादा का करतब है कि वो अपने बच्चे को खिलोना दिलाने ले जाए ओं है अ अ uso कल का पोता बंदु कुमांद का है सीथे और उसे मजीरा भी दिलाना चाहिए उसे छोटी दोलक भी दिलानी चाहिए डपली भी दिलानी चाहिए मैं यह नहीं कहे रहा हूं कि सब लोग धुर्व प्रहलाद विवीशन अम्रीश सुदामा बन जाओ नहीं नहीं चौवीश घंटे में चौवीश मिनट कभी कभी भगवान का वजन अपने बेटे पोतों को ले करके करना चाहिए जो हमारी नैतिक जिंबेदारी है अगली पीडी को धार्मिक बनाने की कहीं कहीं दादा पुते बड़े दोस्त होजाते हैं बड़े प्रेंग होजाते हैं एक दादा जी कैरे अपने पोते से चिपजा चिपजा तेरे स्कुल की टीचर आ रही है पोता वोला आप छिप जाओ आपके मरे की खबर दे के दो बार छुट्टी ले चुका हूँ छिपना आपको पड़ेगा हास में परिहास में किसी भी तरीके से भगवान का नाम संकीर्दन करना चाहिए श्री नारच जी ने व्यास जी से कहा बुरामत मानना आपने बहुत पुरान रचे हैं लेकिन क्रश्ण चरित नहीं गाया है इसलिए आपके चेरे पर उदासी है आप स्री क्रश्ण की लीलाओं का वरणन कीजिए व्यास जी की समाधी लग गई नारच जले गए जितनी भी श्रीमद भागवत में कथा हैं ये व्यास जी को सपने में दीख रही हैं समाधी में दीख रही हैं और उनको उन्होंने बोलना प्रारम कर दिया शिश्ण ने देखा गुरू जी कुछ बोल रहे हैं तुरंत सामिक्री लेकर के लिखना शुरू कर दिया और लिखते लिखते एक बड़ा गरंथ सामने प्रगट हो गया कालांतर में ब्यास जी की समाधी खुली सामने गरंथ देखा भाईया कहां से लाए इस गरंथ को गुर्देव ये आपकी समाधी भाषा है आप जो बोल रहे थे वो हमने लिख लिया है सिरू से लेके अंत तक केई बार पढ़ा और पढ़कर के बड़े प्रसन हुए और प्रसन होकर के उसका नाम करन कर दिया स्रीमद भागवत महापुराण वोलो भागवत भगवाने की जे स्री नारत जी ने ब्यास जी को भागवत रचनी की प्रिरना दिए का दूसरा प्रशन है निराकार के उपासक शुधेव जी ने भागवत को किस कारण से अपनाए आज कल के लोग फिल्मों के गानों को काते रहते हैं नहाथे दोते चलते पढ़ते ब्यास जी के सिश्य भागवत के इश्लोकों को गाते रहते थे चलते भिड़ते नाते दोते ब्रमन करते हुए भगवान के भक्तों को भगवान के बजन गुनगुनाने चाहिए एक श्लोक व्यास जी के सश्य जा रहे थे गुन्गुना थे उए कान में पड़के आश्री शुकुदेव जी के वरहापीडम्नत वरवपो कल्णयो कल्णिकारं विप्रदवास कनककपशंबेजयं दीम्चि मालां रंध्रान वेणो रदर सुधया पूर्यन गोप वरंदय वरंदारल्यम सबदर्मणं प्राविशद की तकीर्दी मुरली मनोहर नंद के लाला किया चरा करके लोट रहे हैं जिनोंने मोर पंख दारण कर रखा है आंखों में काजले हैं भाल पर तिलक है नासका में बेसर ठोड़ी पर हीरा गले में कौस्तों मनी बैजनती माला बनमाला धारण कर रखी हैं कंदा पर काली कामर कमर में कौंधनी नीचे पीतामर चरणों में नूपुर धारण किये हुए बाई तरफ जके हुए मुरली बजाते आ रहे हैं और बिजवासी जैजे कार कर रहे हैं वोलो ब्रिंदावन बिहारी ला ले दीजे दूसरा श्लोक कान में पड़ा जो जहर लेकर के आई पूतना उसको भगवान ने मा की गती प्रदान कर दी वाँ जो जहर लाग रहा है भो लगाने को उसे मा की गती दे रहे हैं जो रोज लड़ू भोग लगाता है रोज माखन भोग लगाता है उसके पता नहीं कौन सी गती प्रदान करते कहते हूं शुकदेव जी की आँख खुली ठेरो ये इश्णो कहां से लाए ये किसकी चर्चा है ये है परातपर ब्रह्म आनंद कंद भगवान से क्रश्न चंदर की चर्चा है और इनकी रचना करने वाले आपके पिता श्री से वेदब्यास भगवान है इनलाकार की उपासना दोड़ करके स्री शुकदेव भगवान पहुंचके व्यास जी के चरणों में गिर पड़े महराज ये इस लोग कहां कहां है वो ले श्रीमत भागवत का है मैं श्रीमत भागवत पढ़ूंगा स्री क्रश्नग में आसकती हो जाने के कारण स्री शुकदेव जी ने स्रीमत भागवत को स्वीकार किया वो लो शुकदेव भगवाने कीजें अब तीसरा प्रश्ने है राजा परक्षिद गंगा के किनारे क्यों आया महा भारत का युद्ध हो चुका है यदाम्रधे कौरवस्रण्ययानाम बीरेश्वतो बीर गतिम्गतेशु ब्रकोदराविद्य गदाविमर्षा भगनोर दन्य धितराष्ट पुत्रे भीमसेन की गदा से धितराष्ट गांधारी के निन्यान में पुत्र मारे जा चुके हैं एक बच्चा है कौन बोले दुर्योधन क्यों नहीं मर रहा है बोले से श्राफ है जिस दिन बहुत ज़्यादा दुखी जिस दिन बहुत ज़्यादा प्रसंद है सुख और दुख पराकाश्टा का जिस दिन एक साथ हो जाएगा उसी दिन दुर्योधन मर जाएगा ये कैसा श्राफ बोले हाट की बीमारी हाट के पेशेंट को ज़्यादा खुशकवरी सुना दो तो निकल लेता है और ज़्यादा दुख्की बास सुना दो तो निकल लेता है रिक्सा चलाने वाले की लोटरी लग गई पांच लाख रुपे की कल बेंग जाकर के पांच लाख लाने है घर वाली परेशान हो रही इन्होंने पांच ज़ार कभी एक साथ नहीं देखे पांच लाख देख करके कहीं कुछी के मारे कहीं जटका बटका नहीं लग जाए मौले में मंदर था पुजारी जी के पास गहीं पुजारी जी आप हमारे पती के साथ कल बेंक चले जाना बढ़िया बढ़िया ग्यान की बातें कहते हुए जाना लाना मैं आपको कुछ ना कुछ धक्षना जरूर दूँगी ठेला लेके दोनों जने जा रहे पुजारी जी ने पूछा भाई पांच लाख मिलेंगे करोगे क्या बोले दो लाख में एफडी करा देंगे और एक लाख घर की छत पक्की करा देंगे बरसात में चुचाती है और पत्नी को आज तक कुछ भी लाकर के नहीं दिया एक लाख का सोने का कोई गहना लाकर के देंगे दो और एक तीन और एक चार हो गए और क्या करोगे पंडी जी उसमें से पचास हेजार हम आपको दान दे देंगे इतना सुनते ही पंडी जी को अटेका गया जो पाँच लाक से बचाने जारे वो पचास जार का जटका सेन नहीं कर पाए वो लो भागवत भगवाने कीजे दिर्योधन सिसक रहा है मरने वाला है द्रोणाचारी का बेटा शत्था महा गया पूछा मरने वाले की आखर इच्छा पूरी करने का बड़ा महत होता है बताऊ द्रोणाच तमारी आखर इच्छा क्या है हम सो वो पाँच उनमेंसे किसी की ओंगली भी नहीं कटी निन्यान मैं मर गए मैं भी मरने वाला हूँ उन पाँच में से एक भी मर जाता तो मेरे को मरते मरते सांती मिल जाती दुर माने बुरे योधन माने बिचार जिसके दिमाग में हमेशा बुरे ही बुरे बिचार आते हैं न उनको दुरियोधन कहते है ये डिप्रेशन भी दुरियोधन से ही चला है negative thoughts आने लगे और depression बढ़ने लगा तीन जने सोच रहे हैं सिर पकड़ के सोच रहे अरे भाई क्या सोच रहे हो पहले ने का समुदर में आग लग गई तो यह मचलियां कहा जाएंगी मैं यह सोच रहा हूँ दूसरा कह रहा है पेड़ पे चड़ जाएंगी यह सारी मचली पेड़ पे चड़ गई तो जो पकशी रहते हैं वो कहा जाएंगी मैं यह सोच रहा हूँ तीसरा तो बहुत जादा जोर से सोच रहा था तुम क्या सोच रहे हो बोले सबसे आखिर में जो मरेगा उसकी मुर्दनी में राम नाम सत्य कौन बोलेगा मैं यह सोच रहा हूँ वो लोक रश्ट का नहीं आला हल कीजे अश्रत थामाने का चिंता मत करो मैं कल पांचों पांडवों के सिर्काट करके लाकर के तुम्हें दूँगा दिन में जाकर के महल में निसान देखे आया पांडव कहां सोते हैं कौन का रहता है कौन का सोता है रात में तलवार लेकर के चला है पांडवों का बद करने के लिए जाने की नाथ सहाए करें तब कौन विगाड करें नरतेरो बोल गया रास्ता जाना था पांडवों की तरफ और चला गया पांडवों के पांच पुत्रों की तरफ सोते के सोते उनके गर्दन काट दी और चादरे में सबका सिर रखके पोठली बना कर कंदे पे डाल करके चला आ रहा है जूतों की अवाज सुनाई दी पढ़ा है दुर्योधन सिसक सिसक करके खिसक खिसक करके जैसे तैसे बेठा हुआ ओ अशुत हमारा है अरे वाज इसके सिर पर तो पोठली है कुछ गोल गोल दिखाई दे रहा है ये तो कह करके गया था कि पांचों के सिर काट करके लाएगा आज सिर काट करके ले आया अरे वाज जो काम हम सो भाई मिलकर के नहीं कर पाए जो अंगराज करन जो दोनाचारी करपाचारी है जो काम स्वयम भेश्म पिता में गंगापुत्र नहीं कर पाए वो काम अकेला अश्टत्तामा करके ला रहा है जर्योदन इतना प्रसंद जीवन में कमी नहीं हुआ लाओ लाओ जल्दी ये पोठली मुझे दो मैं अपने हाथ से इनका चूरा कर देता हूँ मुझे ऐसा लगेगा जैसे मैंने अपने हाथ से इनको मारा हो बड़ा प्रसंद हो रहा है जर्योदन अश्टत्तामा ने पोठली लाकर के उसके हाथ में दे दी पोठली का बजन देख करके पटक दिया कुछ दोका किया तुमने हमारे साथ क्या हुआ जितना बजन इस पोठली में है उससे जादा बजन अकेले भीमसेन के माते में है किसके सिर काट लाए हो तुम पोठली खोल करके देखा दिरुपदी के पांच बेटों के सिर देखे बड़ा पापी है लेकिन अब रोने लग्या हमारे बेटे पोते महवारत में मारे जा चुके है यही तो थे जो हमारा श्राद तरपन करते हमारे लिए जल्दान देते अश्रत्थम तुमने हमको तो पानी देने वाला भी नहीं छोड़ा बहुत जोर से रो करके दर्योधन ने शरीर त्याग दिया सवेरा हुआ द्रोपदीजी अपने पाँचों बेटों को जगाने के लिए उनके महल में पहुँची जो सिर कटे हुए देखे भचान खाकर के रो पड़ी चारो तरब करुण कंदन होने लगा चीट पुकार मच गई अर्जुन आगे अर्जुन ने जोतर शदेखा प्रतिग्या कर ली जिसने भी ये अपराद किया है उसे बांध करके मैं द्रोपदी के सामने लाकर के डाल दूँगा जो निर्णे द्रोपदी लेगी वही धंडस अत्यारे को दिया जाएगा युद्ध करने चल पड़े ब्रह्मास्त चोड़ दिया अगनेयास्त चोड़ दिया अर्दुन्यसी कृष्ण से कहा कृष्ण कृष्ण महाभाव भक्ता नाम अभयंकर तमेको दैयमाना नाम अपवर्गो सिसंसदे तो माध्य पुर्शत साक्षाद इश्वर प्रकते पर मायाम बुदस्ट चिच्छिना चिच्छिक्या कैवले इस्थित आत्मने भगवान ने अर्जन को सामर्थ प्रदान करी अश्वत्हामा के सारे अतियारों को ठंडा करके रख दिया बांद के रख दिया अश्वत्हामा को बांद करके रख में पटक करके ले आए ला करके पटक दिया दुरुपदी के सामरे वारे दुरुपदी कमाल कर दिया मुच्चदा मुच्चदा मेशव ब्रामडो नितराम गरो उवाच चास हंतस्या वंदना नेयनम सदी छोड़ दो छोड़ दो ये ब्रामड है ब्रामड तो जन्म से ही गुरु होता है ये तो गुरु का बेटा भी है से छोड़ दो साथ भी यही है हमारे पांचों बेटों का हत्यारा तुम इसे छोड़ने के लिए कह रही हो इसका करम इसके साथ हमारा धरम हमारे साथ हमें अपना धरम देखना है एक स्त्री के जीवन में दो ही साहरे होते हैं पहला साहरा पती का और दूसरा साहरा बेटों का जरा इसकी मां की तरफ देखो उनके पती द्रोनाचार का बद आप लोग छल करके कर चुके हो और आज अगर इस बेटे को भी मार दिया तो वो इसकी मां अनाथ हो जाएगी बिद्वा अनाथ अवला ऐसे लोगों की जो हाए लेते हैं न वो कितने भी वल्वान क्यों ना हो वो समाप्त हो जाते हैं उनके कुलनष्ट हो जाते हैं इसे छोड़ दो गुरु पुत्रो गुरु बत भवती गुरु का वेटा गुरु के समान होता है इसे छोड़ दो दुवार काधीश की आँखों से आसू बहने लगे लोग कहते हैं हमारी इलाज बचाओ आपने द्रोपदी की इलाज बचाई भगवान कह रहे हैं मैं कह रहा हूँ पहले द्रोपदी जैसा हिरदय तो बना लो जिसमें पांच गुण आ जाते हैं भगवान उसके आगे पीछे गुमने लगते हैं कौन कौन से पांच गुण धर्मम न्यायम सकरणम निर्वलीकम समम महत राजा धर्म सदोराग्या प्रत्यनंद बचोद्य जा पहला लक्षन है धर्म दुनिया को छोड़ना पड़ जाए छोड़ दो पर धर्म को मत छोड़ो हम लोग जल्दी से धर्म छोड़ देते हैं चलो चलो something is better than nothing जूता पैर के पर कमा कर लो चलो कोई बात नहीं इतना हो जा इतना ही कर लो बिना नाई वजन कर लो बिना वजन की ये नास्ता कर लो अपने आप हम लोग धर्म को छोड़ देते हैं भगवान का कहना है जो धर्म नहीं छोड़ता मैं उससे नहीं छोड़ता दूसरा गुड़ है नियाए हम लोग नियाए करना नहीं जानते हम से अपराद हो गया चमा कर दिया जाए दूसरे से अपराद हो गया दंड देना चाहिए द्रोबदी अपने पाँच बेटों के हत्यारें को भी छोड़ रही है क्योंकि उसकी मा अनाध हो जाएगी ये द्रोबदी का नियाए है सव करुणम भगवान का वक्त करुणा में होना चाहिए उसके एदे में करुणा ही करुणा होनी चाहिए कठोड़ता नहीं होनी चाहिए भगवान के भक्त का चोथा लक्षन है निर्वलीकम निर्वलीकम का आर्थ है निश्कपटता किसी से किसी भी प्रकार का कोई कपट ना हो द्रोबदी निश्कपट है इसलिए भगवान दोड़ करके आते हैं उसके लिए भगवान के वक्त का पांचमा नियम है समम्माने सम्मता सब को एक द्रश्टी से देखना एक जैसा विवार करना युद्रिष्टिर ने का छोड़ दो भीम ने का मार दो अरजने का मैं क्या करूँ छोड़ू के मारूँ ब्रह्म बंदू नहां तप्या आत्ताई बदारहन ब्रामन को मारना नहीं है ब्रामन को अपमान करना ही मारने के बराबर है कटार से माथे में मनी थी निकाल ली डक्का दे के बगा दिया बरी सवा में अपमान हो गया दुष्ट ने बदला गलत तरीके से लिया अगनी बाण अभिमन्यों की पत्री उत्तरा के गर्भ पर छोड़ दिया ब्राम्मनों का आशीरबाद पांडवों का वंशज उत्तरा के गर्भ में है राजा परिक्षित अगनी बाण के कारण घर्भ जलने लगा रोते रोते भगवान की शर्ण में गई पाहे पाहे महायोगिन देव देव जगत पते हे प्रभु आज मेरा घर्भ जल गया तो आपका एक नाम भी जल जाएगा फिर आपको कोई भक्त वस्तल नहीं कहेगा मेरे गर्व में आपका भक्त है भगवान पधारे सुधसन चक्र से बालक की गर्व में रक्षा करी बोलो भक्त वस्ल भगवाने की जे पांडवों को राजा बना दिया भगवान दुआर का जाने की तैयारी करने लगे कुंती जी ने रास्ता रोग दिया कनिया मुझे एक बर्दान चाहिए बर्दान वो मांगते हैं जो जीवन में एक बार मेरा दर्शन कर पाते हैं मैं तो आपका भती जाओं जवाब उलाओगी तब मैं चल करके आ जाओंगा बर्दान की क्या जरूवत है माया जवनिकाच्छन मग्या धोक्षजमा वेयम न लक्षशे मूड़ द्रशा न टो नाट यधरो यथा यह माया का प्रदा हटा दो कर नहीं हम अच्छी तरह जानती हैं तमको क्रिष्णाय वास्देवाय देवकी नंदनायच नंद गोप कुमाराय गोविंदाय नमो नमह मुझे बर्दान देदो मांगो वुआ विपदास संतोना शश्वत तत्र तत्र जगत गोरो एक निया हमारे उपर जनम जनम विपत्तियां पढ़ती रहें ऐसा बर्दान देजिए राम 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 भुआ बर्दान में परकर पैसा पतिष्टा परवार प्रसनता मांगी जाती हैं आप ये क्या मांग रही हैं कष्ट भी कोई मांगने की चीज़े हैं दुख में सुमिरन सब करें सुख में करें न कोई जो सुख में सुमिरन करें तो दुख काहे कोई दुख में आपकी याद होता आती है का नहीं है जब जब आपकी याद आती है आप आकर के दर्शन देते हो आज सुख के दिन आए आप हमें छोड़ करके चल दिये बुआ, बाल विद्बा, बनवन बटकीं कभी बोजन मिलता कभी नहीं मिलता कभी लाक्षा ग्रेमे जलाने का प्रयास कीया गया कभी यह के बेटे को जैर दे करके पाताल में भेज दिया कभी कोई कश्ट, कभी कोई कश्ट बुड़ाबे में जाकर के अच्छे दिन आए फिर भी कष्ट चाहिए कुंती जी ने का मुझे रास आ गया है मुझे आदत में आ गया है कष्ट पढ़ते रहें और आपका दर्शन होता रहे मुझे रास आ गया है तेरे दर पे सरे जुकाना मुझे आस आ गया है किदर पे सरे जुकाना तुझे मिल गई बुजार मुझे मिल गया ठिकाना मुझे मिल गई बुजार मुझे मिल गया ठिकाना मुझे कौन जानता था तेरी बंदगी से पहले तेरी बंदगी से रहले तेरी याद ने मना दी तेरी जिन्द की पसाना दी मुझे राज ने मना दी तेरी जिन्द की पसाना दी तेरी जिन्द की पसाना मुझे राज से आ गया है कि जरे में सर जिकाना मुझे इसे का गव नहीं है कि बदल गया जमाना मुझे इसे का गव नहीं है कि बदल गया जमाना मुझे इसे का गव नहीं है कि बदल गया जमाना मुझे इसे का गव नहीं है कि बदल गया जमाना पेरी जिन्दी के मालिक है कहीं तुम बदल गया जमाना मुझे राज से आ गया है तेरे दर पे सर जुकाना तेरी सामली से सूरत मेरे मन में बस गई है तेरी सामली से सूरत मेरे मन में बस गई है तेरी साम लेसी सूहुरते तेरे मन में बस रही है तेरे साम ले सलोने मुझे और ना सताना मुझे राश आ गया है तेरे दर पे सर जुटाना मुझे राश आ गया है तेरे में सर जुटाना यह सर वो सर नहीं है जिसे रख दू फिर उठा लो यह सर वो सर नहीं है जिसे रख दू फिर उठा लो जब चड़ गया चरण में आता नहीं उठा लो मुझे राश आ गया है तेरे दर पे सर जुटाना मुझे राश आ गया है तेरे में सर जुटाना मेरी आर जो यही है दम निकल तेरे जर पर मेरी आर जो यही है दम निकल तेरे जर पर अभी सांस चल लगी है कही तुम चले ना जाना मुझे राश आ गया है तेरे घर पे सर जुटाना मुझे राश आ गया है तेरे घर पे सर जुटाना क्रश्न कनया ला ले कीजे कुंदी जी को बर्दान दे करके पाचो पांडवों को ले करके भगवान पधारे श्री विश्व पिताम हैं के पास सर सिया पर पड़े हुए हैं रोम रोम में बान लगे हैं रोम रोम से खून टपक रहा है यहां तो एक उंगली विच्ची में आ जाए जिन में हम बजन नहीं करते हैं आज उंगली में लग गई है एक पाउं में कांटा लग जाए तो हम सारे काम छोड़ देते हैं उले एक कांटा लग गया है वाँ रोम रोम में बान लगे हैं भेरे भी करश्न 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 स्वास स्वास में चल रहा है भगवान को पलक जुका करके प्रणाम किया भगवान मुश्कुराय है युद्ष्टर ये कौन है मोरपंख बाला दादा जी हम इसकी वुगा के बेटें ये हमारे मामा का बेटा है भीम बताओ ये पीता मरधारी कौन है हमारा मामा का बेटा भाई है पर हमारा सलाकार भी है मंत्रना बहुत बढ़िया बढ़िया देता है अरजन ये कौन है मुर्मुकटवाला बैसे तो हमारी मामा का बेटा हम भुगा के बेटे पर मेरा ड्राइवर भी एहरत जलाता है और मेरा साला भी है नकुल सहदेव ने भी ऐसी रिष्टे बताए वीश्विजी ने जाड लगाई कि जो परात पर ब्रह्म परमीश्वर हैं उससे किस्तने के रिष्ते मान रखे हैं यही जगतनियनता है जो हो रहा है वो इन के कारण हो रहा है पांणड भुने प्रणाम किया श्री भीश्मने कहा कनया एक आखरी इच्छा मेरी बेटी है जिसका भिवाव मैं आपके साथ करना चाहता हूं सब चौक गए अखंड ब्रह्मचारी बेटी कहां से आगे कहा है दादा जी आपकी बेटी इती मचे रुपे कल्पे दावित्रिष्णा भगवति सात्वत पुंगवे विभोम्ने स्वासुख मुबकते कोचिद भी हर्तम प्रकते प्रकते मुपे युश्यद भव प्रवाव इती माने यह मती मेरी बुद्धी है न यही मेरी बेटी है आप मेरी मती के पती बन जाओ मेरी मती श्रीमती हो जाएगी कनिया आपने मेरी सभी कामना पूरी करी मैंने पहला हट किया मैं अखंड ब्रह्मचारी रहूं आप मन अपने चरणों में लगाई रखे कभी ब्रह्मचर डिगाई नहीं मैं आप जानकर के कौरवों की सेना में रहा कि सुवे से शाम तक आपका दर्शन मुझे होता रहेगा यही बहुत बड़ा लाव होगा आपने प्रदिक्या करी कि आप महावारत में हतियार नहीं उठाएंगे और मैंने प्रदिक्या करी तो लाजूंगंगा जनने को सांतन सुटना कहां हो जो पेहरे को चक्र ना धरा रथांग पाने रथका पईया लेकर के आपने अपनी प्रदिक्या तोड़ दी मेरी आखरी प्रदिक्या है मैं आपके सामने ही मरना चाहता हूँ मुझे इच्छा मृत्यू है पर ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा सिरसोह ना मुकुट हो जमना का बंसी बट हो मेरा सावेरा निकट हो जब प्राण तन से निकले इतना तो करन स्वामी जब प्राण तन से निकले भगवान ने सद्गती प्रदान करी द्वार का पधारे महमोसम मनाया गया परिक्षित का जन्म हो गया अनेक विद्वान आये बहुत सारी उपमा बहुत सारी बड़ाई बहुत सारी योगिता का बखान किया अंतमे कहा के सर्बदंश से मृत्यों होगी युदिश्टर ने कहा अरजुन जाओ दुवार का धीश स्री कृष्ण को बुला लाओ अरजुन पहुंचे दुवार का भगवान गोलोग जा चुके थे अरजुन निडाल होकर के गिर पड़े भीम बहुत दिन हो गए अरजुन लोट करके नहीं आए जरा देख करके लाओ जैसे भीम चले अरजुन का रताता दिखाई दिया अरजुन ऐसे पड़े हुए थे जैसे किसी ने उनका बल खींच लिया क्या हुआ अरजुन यसंसयाद्र बदगे मुपागतानाम राग्याम सयंबर मुखेस्मर दुर्मदानाम ते जो हितम खलमया बेहत अश्य सस्यो मस्यो सज्जी करते ने दनशार्ध गताच कृष्णा जिनकी करपा से मदुपधी को लाए जिनकी करपा से महावारत जीता सारी उपलब्दियां सी कृष्ण करपा से हैं वही धरा धाम को त्याग अपने धाम सले गए अब हमें नहीं रहेंगे परिक्षित को राजा बना करके पांचों पांडव शरी त्याग ने निकल पड़े परिक्षित ने कृष्ण मंदिर बनवाया रोज दर्शन करने जाता था एक गाय और एक बैल को आपस में बात करते हुए देखा तुम कौन बैल ने का मैं धर्म हूँ मेरे चार पैर हैं सत्य पवित्रता तपस्या और दान तीन पैर काट दिये गए कल्युक में ना कोई सत्य ना पवित्रता ना तपस्या एक दान नाम का पैर रह गया कौन काट रहा है इनको कल्युक ने आ करके का मैंने काटा तलवार उठाई मारने के लिए कल्युक ने का ठहरी है महराज कल्युक दोशन इधी राजन अस्ती एको महन गुणा बलई मेरे अंदर बहुत सारी बुराईया हैं पर मेरे अंदर एक अच्छाई भी है कौन सी अच्छाई सतियोग सब जोगी विज्ञानी कर हर ध्यान तरही भव प्रानी सत्योग में समाधी लगाने से भगवार मिलते थे त्रेता अभिविद जग्यनर करही प्रभु ही समर्प कर्म भवत रही त्रेता में यक्य करने से भगवार मिलते थे द्वापर करे रगुपतिपद पूजा नरभवतर ही उपाये नदूजा द्वापर में पूजा करने से भगवान मिलते हैं कल जुग केवल हरिगुन काहा सुमिर सुमिर नर उत्र पावें था कल जुग जोग न जग्य न जग्यन एक अधार राम गुन गाना मानस भक्षन चोरी जुआ व्यवचार चार जगे स्थान देद यह कोई बढ़िया स्थान दी तिया स्वन्ण में स्थान देद है राजा की शिकार כेलने की इच्चा हुई एक दिन राजन घोडे पे बैठ करके निकले रस्ता भूल गए पानी की प्यास लगी स्रमीक रिशी के आस्रम में गए रिशी तफस्या में मगन थे राजा को क्रोध आ गया इतना बड़ा राजा आ गया खड़े हो करके पानी की पूछना जाईए था लगता है ये रिशी पाखंडी है बजन करने वाले पाखंडी दिखाई देने लग जाएं तो समझ लो कल्यूग आ गया है मरा हुआ सरपतलवार से उठा के राजा गया रिशी के गले में डाल दिया अगर ये नाटक कर रहा होगा तो सांप के डर के मारे भाग लेगा रिशी समाधिस्त थे इराजा चले आए स्रमीक रिशी के पुत्र स्रंगी रिशी लोटे अपने गवालवालों के साथ पिता जी के गले में सर पदेख करके सोचा सांप ने पिता को डस लिया पिता मारे गए किसने गले में डाला समाधी लगा के देखा अच्छा इती लंगे तमरे आदम तक्षका सब्तमे हनी ददक्षतीस्म कुलांगारम नोदितों में ततद्रुतम हे परिक्षिद आज के साथ में दिन तक्षक सर्व के डसने से तुमारी मृत्यू हो जाए जी चारो तरव हाहा कार हो गया स्रिमिक रिशी की आँखें खुलनी पिता जी आप जिन्दा हैं वो ले हाँ सांप मरा था मैं जीवित हूँ बिना पूरी बात जाने क्रोध नहीं करना चाहिए जाओ जाकरके कहकर क्याओ कि राजा ससंग करे ससंग करने से राजा का कल्यान हो जाएगा परिक्षिद राजा को मालूम बड़ा मैं शापिद हो गया हूँ राजा सब कुछ छोड़ करके गंगा के किनारे आ गया बड़े बड़े संद मात्मा आए किसी से अपने मन की बात कहने का भी मन नहीं किया है किसी पर विश्वास नहीं हुआ कि यह मारा कल्यान करेंगे तत्रा भगवन भगवान व्यास पत्रो यद छे आगामट मानो न बेक्षो अलक्ष लिंगो निजला वतष्टो बतष्वालेर अवधू तवेशो श्रीश्वदे भगवान पधारे सब लोग खड़े हो गये जैसे चंद्रमा के निकलते ही तारा गण मलीन हो जाते है स्रीश्वदेव जी के आते ही सब लोग नियून हो गए सब ने प्रणाम किया राजा ने साश्टांग डंडवत प्रणाम किया दिव्य सिंगासन पर विराजमान कर दिया चरन धोय और हाद जोड करके कहने लगा यश्रो तब्यमितो जप्यम यद कर्थप्यम नभे प्रभो इस्मर्थप्यम भजनी अंबा ब्रूही यदवा विपर्ययम यह प्रभो जिसकी मृत्यू निकटा आगई हो से आत्मकल्यान का कौन सा साधन करना चाहिए करपा करके बतलाई है शुकदेव जी मुश्कुराए राजा के प्रश्ण के साथ श्रीमत भागवत जी का पहला इसकत्राइब है भगवान का वरणन 33 करोण देवताओं का प्रसंग स्रश्टी का करम ब्रह्मा की उत्पत्ती चतुशलो की भागवत का निर्मान स्वायम्भू मनुशत रूपा आद भगवान के विविन अवतारों की कथा देवूती करदम की कथा कपिल देव उपाख्यान का चरित्र धर्म के परवार का वरणन भगवान गोरी शंकर के पावन चरित तक कलकथा श्रवन करेंगे आईए सबी लोग खड़े हो जाएं भागवत भगवान की आर्ती करेंगे पुष्पांजली करेंगे और भगवान के गुणगान गाते गाते अपने अपने गंतव्य के लिए प्रस्थान करेंगे मुलिय भागवत भगवाले की स्रीबाले कृश्नलाले की फूज सद्गुर देवसी स्रीजी बाबा महराजे की खे जै श्रीबाले कॉल दीजिए वही है येवाला मायक बाइशा भी एवाला मैं खुझे बाइशे प्यारी तेरी आरति काओ बहुर वुबड़ ये शीष में सो है प्यारी ही बर्सी तेरा मन वो है ते जबी बल ठादी में जाओ तेरी मां के प्यारी तेरी आरक बाओ ओ चर्डों से निकली है गंगा प्यारी जिसने सारी दुनिया तारी उन चर्डों के वे दल ठादे पाओ पाओ ते प्यारी तेरी आरक बाओ हम भातन के नाथिया पे हो हम भातन के नाथिया पे हो सुख दुख जीवन प्यारे साथिया पे हो जित जर्डों के नाथिया प्यारी तेरी आरक बाओ उसंग सोहे ब्रस भान दुलारी संग सोहे ब्रस भान दुलारी करिता हम दिखी कब सखिया प्यारी ललता में की सब सखिया प्यारी आपने खराम आपने बाओ आरे सिया प्यारी तेरी आरक बाओ जले नसे तली करणम उपरानता हो पुष्पई देवाद बंधनाद सभी लोग अपने अपने हाथ में पुष्प बिले ले केशब जी मुठ्धी बरके पुष्पई दर भी देदो तो आपसमसर बाणता हो हरियों यगने न यगनमय जंत देवा स्तानि धरमानि प्रतमान्यासन्नह तेहनाक्वं महिमानह सचंत्र यात्र पूर्वे साथ्याहा संत्र देवा सेवंति कापकुलचंपक पाटलाप्जय पुन्न जजात तरभी ररसाल पूष्पई बिलवप्रबाल तुलसे दलमंजरे भी त्वंपो जयामि जगदी स्वरमे प्रसीदों नाना सुगंध पूष्पाणि यताकालो भवानिचा पुष्पाण्यलिर मयागत्व ग्रहाना परमेश्वरा कुष्पाण्यलिम् समर पयामी त्वमेवमाताच studiā त्वमेव त्वमेवभंद्वोच सकाथ वमेव विद्यात्रे विर्णं त्वमेव त्वमे वश्रवं ममदे वदेव बोलिये भागवत भगवाने की जेहू उस्व के संकट दूरी करेंगी बोबर साहने हिबारी बजाओ जाओ नानाम के बारी बजाओ बजाओ जाओ रधानाम के दाली क्रस्ती का आधान है राधाँच प्रश्ती का आधान है राधाँ GB और करुणा मैं सरे बार है राधा उनाधा नाम है जिस रचनापर उसने भाकी पाली बजाओ जाहो बजाओ राधा नाम की ताली प्रिम सुधावर साने वाली करुणा रच को चाटने वाली तर्मन जीदर जाहे है हुँँँँँदा नाम की ताली जाओ राधा नाम की लाले जाओ राधा नाम की लाले करभा डर्टी जैसे बर्बर देती और जीवन मैं खुसिया भर देती मन्योपर बन मैं भूल प्रिधिले हैं और महके डाले डाले बजाओ, बजाओ, राधा नामिकी ठाले और कोई भिर साथ करे जो अरे दुनिया की बर्वाद करे जो सामर्या की मेरी राहे मेरी ज्यारा सामर्या की खांगे निदुम्र हो जज तेरी ही रखे वाली बजाओ बजाओ राधा नामे की खांगे ताली ये ये फ्री रार है ये बार है टार है